जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार rankers gurukul यूट्यूब चैनल में। मैं आदित्य आप सभी का यहाँ पर तहे दिल से स्वागत करता हूँ। तो कैसे हैं आप लोग बताइए, और आप कैसे हैं और आपके बाल बच्चे कैसे हैं ये भी बताइए, ठीक है। <laughs> चलिए आ गए भैया, बिल्कुल भैया आ गए आपके। कैसे हैं आप ये बताइए पहले। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। एकदम धमाका जो है हो रखा है पूरा का पूरा यूट्यूब पे, भौकाल मच रहा है। <laughs> चलो यार, सबसे पहले तो देखो <clears throat> आप सभी जो जितने भी मेरे ऑडियंस हैं, जितने भी मेरे भाई बहन हैं, जितने मेरे साथी हैं जो आ, मेरे वीडियो को देखते हैं, जो अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, सबसे पहले तो आप सभी को जो है वो हाथ जोड़ के तहे दिल से धन्यवाद, ठीक है। धन्यवाद क्यों कहूँगा, क्योंकि एक आदित्य रंजन सिर्फ एक एस्पिरेंट थे, उन्होंने कलम पकड़ा था तो महज कुछ वॉचिंग के साथ शुरू किया था, चार पांच लोग मुझे देख रहे थे और आज कई हज़ार लोग मुझे देख रहे हैं। और जब भी मैं आज बाहर निकलता हूँ तो सर सेल्फी हो गया, ऑटोग्राफ हो गए, ये एक मतलब मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रेरणा देती है। इसके अलावा और भी जैसे मैं बात करूँ तो पिछले कुछ टाइम में अलग अलग यूट्यूब्स ने मुझे अटैक करने की कोशिश की। अटैक किस वे में, तो अटैक थोड़ा सा इधर उधर बोलकर या मेरे नाम को किसी चीज़ में इंक्लूड नहीं करके। लेकिन हाँ, मुझे आज एक चीज़ बहुत अच्छा लगा, ठीक है, एक बहुत अच्छे पर्सन हैं जिनका अपना एक यूट्यूब चैनल है और उन्होंने मेरे वीडियो के बारे में काफ़ी अच्छा बताया, ठीक है, बच्चों को काफ़ी अच्छा कहा कि हाँ ये वीडियो को देखिए आप जाकर, ठीक है, और वो खुद भी जो है वो सिलेक्टेड हैं ऑडिटर के तौर पे। तो उन भाई का भी मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा कि जो है उन्होंने मेरी वीडियो में अपना नाम लिया, अपनी वीडियो में हमारे पूरे वीडियोस के बारे में बताया और अच्छा बताया कि ऑडियंस जो है, जितने भी स्टूडेंट हैं जो परेशान हैं, जिनको वो कंसेप्ट सीखनी है, वो उन वीडियोस को जाकर देखें, ठीक है। तो उन्होंने काफ़ी अच्छा जो है मुहिम एक शुरू की, जैसे मैं जो है मैं भी सिलेक्टेड हूँ, वो भी सिलेक्टेड हैं, और एक बात को ये समझते हैं कि कितनी मेहनत होती है यहाँ पर आके वीडियो को बनाने में और कितनी मेहनत से मैंने एक एक वीडियो को दस दस घंटे बारह बारह घंटे की वीडियो जो है वो मैंने बनाई है। हमने तो चलो पढ़ा दिया, लेकिन उन्होंने जो प्रमोट किया उससे मुझे काफ़ी अच्छा लगा, ठीक है। जी हाँ बिल्कुल, विक्रांत के बारे में आप जानते ही होंगे, एक कानपुर वाले भाई साहब हैं विक्रांत जी, बिल्कुल, तो बहुत अच्छा लगा मुझे, ठीक है। और ऐसे कई सारे लोग हैं जो अब वीडियोस को प्रमोट भी कर रहे हैं और मुझे बहुत अच्छा लगा लिटरली बताऊं तो। तो इसीलिए मैं सभी को यहाँ पर जो है ना हाथ जोड़कर नमन करना चाहता हूँ। ऐसे ही आप लोग मेरे भाई वीडियो को प्रमोट करते रहो। आपको जो शॉर्ट्स बनाना है आप शॉर्ट्स बनाओ, आपको मेरी कोई क्लिप बनानी है, शेयर करनी है तो वो आप शेयर करो। मैंने कभी नहीं कहा कि हाँ हम कॉपीराइट मारेंगे या फिर जो है हम आपको सपोर्ट नहीं करेंगे। बड़ा अच्छा लगा मुझे, ठीक है। ऐसे ही जो है आप लोग मन लगाकर पढ़ते रहिए और हम एक से एक कंटेंट बनाते रहेंगे। साथ में यहाँ पर मुझे उस वीडियो से इतनी मोटिवेशन मोटिवेशन मिली है कि अब मैं कई सारे चैप्टर्स के जो है फ्री वीडियोस मैं आप यूट्यूब पर देना शुरू करूँगा, ठीक है।
एडवांस मैथ में जैसे अलजेब्रा हो गया, ट्रिग्नोमेट्री हो गया, अब हम कंपाइलेशन करवाते रहेंगे 10-10 घंटे 12-12 घंटे की पूरी वीडियो की, और वो अब हम आप लोगों के पास लेकर आते रहेंगे। कहते हैं ना कि आप अच्छा करते रहिए और लोग अगर आपको देख रहे हैं तो वो ज़रूर सपोर्ट करेंगे। बस मैंने इसी बात पर अपने आप पे बिलीव किया, मैं काम करते चला गया, करते चला गया, करते चला गया, और अब मुझे धीरे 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 उसका जो है वो प्रभाव एक दिख रहा है, ठीक है। तो बस ऐसे ही आप लोग भी मेहनत करते रहिए और आपको भी धीरे धीरे उसका बाद में रिजल्ट दिखेगा, ठीक है। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो सिलेक्शन तो लेते हैं लेकिन दूसरों के लिए जो है वो मार्कर पकड़ते हैं, आकर यहाँ डेढ़ घंटे जो है अपनी एनर्जी लगाते हैं और सोचते हैं कि कितना ज़्यादा वो बच्चों को एजुकेट कर सके, कितना ज़्यादा जो है वो उनको शिक्षा दे सकें। बहुत रेयर चैनल्स ऐसे हैं, ठीक है। और जो भी हैं वो वाकई में बहुत एफर्ट डालते हैं, जैसे हमारे विक्रांत भाई हैं, बहुत अच्छा लगा उनके लिए यार, धन्यवाद विक्रांत भाई अगर आप मेरी वीडियो को देख रहे होंगे तो। चलिए आ जाइए, आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड थी और डिमांड क्या थी? डिमांड में ये था मेरे कि 60 दिन 60 मैराथन में सर आपने 2-3 टॉपिक छोड़ दिए थे, करवा दीजिए। तो देखो मेरे भाई, पहला जो है यहाँ पर सबसे पहले बात करें यहाँ पर तो प्रॉफिट लॉस हमने पिछली क्लास में करवाया है और देखा भी होगा यहाँ पर कि मज़ा आया होगा आप लोगों को, ठीक है। उसी तरीके से प्रॉफिट लॉस के बाद हम आज करवाएंगे टाइम स्पीड डिस्टेंस। यहाँ पर मैंने लिखा all type asked in CGL 2021, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इस वीडियो के बारे में बता दूं, देखो इसमें पूरा cgl 2021 का क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा। प्रॉफिट लॉस वाले में जितने क्वेश्चंस करवाए थे वो सारे 2021 के थे, लेकिन इसमें सारे के सारे 21 के नहीं मिलेंगे। रीजन पता है क्या है? जब मैंने डेप्थ में एनालिसिस की ना तो मुझे ऐसा महसूस हुआ और मैंने जो क्वेश्चंस देखे वो ये देखे, बोट एंड स्ट्रीम के ज़्यादा क्वेश्चन थे, ट्रिम के क्वेश्चन ज़्यादा थे, पर्टिकुलर टाइम स्पीड डिस्टेंस के क्वेश्चन कम थे, और जो आए भी थे ना वो घिसे पीटे कैटेगरी पर थे। तो उस आधार पर हम ये नहीं कह सकते हैं कि नहीं आपका chsl में वही घिसा पिटा कैटेगरी आएगा। तो इसलिए मैंने खुद की तरफ से जो क्वेश्चंस हैं वो प्रीवियस ईयर्स को देखकर कुछ क्वेश्चंस डिजाइन किए हैं, कुछ मैंने cgl 2020 के क्वेश्चंस डाले हैं, कुछ मैंने cgl 2021 के डाले हैं। फिर वीडियो देखने के बाद कोई भाई ये ना बोल दे सर थंबनेल लगाया था 21 का, कराया क्वेश्चन 20 का, ठीक है। इवेंट पहले बन जाता है, बहुत पहले बन जाता है, एक दिन पहले बन जाता है, कंटेंट जो है वो आपके क्लास के चंद घंटे पहले बनता है, ठीक है, इस वजह से ऐसा है। और बाकी हाँ, इतना ज़रूर कहूँगा कि पूरा का पूरा जो है वो डेडिकेटेड और ओरिएंटेड रहेगा आपके पेपर पे, एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं आएगा। क्योंकि देखो जब मैं बैकग्राउंड में काम कर रहा होता हूँ ना तो मैं हमेशा यही बात सोचता हूँ कि मैं ऐसा क्या कराऊँ बच्चों को कि जिनसे उनके सारे टाइप्स क्लियर हो जाएं, जिनसे उनका पेपर में स्कोर बढ़े, जिनसे उनको एक डिफरेंस महसूस हो कि हाँ हमने पढ़ा था और हमारा उससे फ़ायदा हुआ। क्योंकि ऐसे तो यार कई सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं लेकिन वो अब आउटडेटेड हो चुकी हैं, ठीक है, और आउटडेटेड हो चुकी हैं तो मुझे नहीं लगता कि उनको देखने की उतनी ज़्यादा आवश्यकता है। तो एक बढ़िया कंटेंट हम पढ़ते हैं, एक सारा टाइप कवर हो हम वो पढ़ते हैं, ठीक है। और अब से मैं अपनी हर वीडियो पर और ज़्यादा एफर्ट आप लोगों के लिए लगाऊंगा और उसमें और क्वालिटी मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। ये मेरा हमेशा से जो है वो एफर्ट रहेगा। चलिए आ जाइए, बहुत अच्छी बात है सर। PDF डालो, किस चीज़ की PDF डाल दे मेरे भाई बताइए। तो यहाँ पर साथ में जिन बच्चों को बारे में हमारा नहीं पता, हमारा cgl का मेंस भी बैच आ चुका है और ये चार मई नहीं बारह मई को हमारा बैच आया है। उसमें एक टॉपिक अभी खत्म हो गया है परसेंटेज का, कल से उसमें दूसरा टॉपिक स्टार्ट हो जाएगा प्रॉफिट लॉस का। तो जिन्होंने मेंस की तैयारी करनी है और वाकई में इस बार ढंग का अपने नाम का बजाना है, ठीक है, तो वो मेंस का बैच एनरोल कर लीजिए। क्योंकि मैंने जैसे कहा था कि पिछली बार पूरे के पूरे सौ क्वेश्चंस लगभग मेरी शीट से आए थे, वैसे ही इस बार के मैं पूरे की पूरी शीट डिज़ाइन कर रहा हूँ और एक डिफरेंस भी आपको देखने को मिलेगा। परसेंटेज का जो शीट है फ्री, वो मैंने टेलीग्राम पर डाल दिया है, आप एक बार जाके देख लेना। उसी तरीके से बाकी सारे टॉपिक्स होंगे, तो जो बच्चे वाकई में चाह रहे हैं कि नहीं हमको मेंस निकालना ही निकालना है, वो इस बैच में एनरोल करिए। rg vikramjeet एप्लीकेशन हमारा डाउनलोड करके इस बैच में आ जाइए, ठीक है। तो जैसे हम शुरुआत करते हैं अपने सेशन की, आज एकदम हल्के फुल्के सवालों से शुरू करेंगे और अपने सिलसिला अपने कार्रवाई को टॉप तक लेके चलेंगे। जैसे आप मेरे साथ बने हुए हैं, अभी थोड़े थोड़े बच्चे बने हुए हैं, धीरे धीरे आप भी आना शुरू करते हैं, धीरे धीरे हमारे सवाल का लेवल भी बढ़ना शुरू होता है, ठीक है। चलिए आ जाइए। <clears throat> आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं सर, धन्यवाद मेरे भाई, ठीक है। मुझे बहुत अच्छा कमेंट भी लगता है यार। मैं आजकल देख रहा हूँ ना कि आ, मतलब बहुत ऐसे वीडियोस हैं और उस पर व्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं, कमेंट मात्र तीस चालीस है। अब मुझे ये समझ में नहीं आता कि पता नहीं वो फेक व्यूज़ हैं या वहाँ पर बच्चों ने कमेंट ही नहीं किया। मेरे व्यूज़ बेशक जो होते हैं ना, मतलब चालीस हज़ार पचास हज़ार इतने नहीं होते, लेकिन कमेंट इतना होता है कि वो वाकई में दिल जो है वो गदगद कर देता है। और ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। जो आप लोगों का प्यार है, जो आप लोगों का सपोर्ट है ना, वाकई में मतलब ऐसा मोटिवेशन देता है ना कि बस कर हर मैदान फतेह, वही वाली बात हो जाती है। आज ही एकदम टुच्चे सवालों से शुरू करेंगे और हीरो लेवल तक के सवालों पे चलेंगे। सवाल में क्या बोला है? बोला है देखिए एक व्यक्ति है जो 80 मीटर को 12 सेकंड में तय कर रहा है, तो बताओ उसकी रफ्तार क्या होगी। एकदम हल्के सवाल से, हल्का फुल्का बोला ना एकदम वहां से, ठीक है। पहले गोलगप्पा खाएंगे, फिर उसके बाद समोसा खाएंगे, फिर उसके बाद टिक्की खाएंगे और फिर उसके बाद तब जाके खाना खाएंगे, वैसे वाला एकदम, ठीक है। तो 80 मीटर आप भागे 12 सेकंड में, आपसे स्पीड पूछा गया। पूरी दुनिया को ये बात पता है कि स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, होता है। अगर हम बात करें यहाँ पर डिस्टेंस की, तो डिस्टेंस आपने कितना तय किया 80, समय कितना लिया 12, और हमें यहाँ पर ये स्पीड को बताना है ना, किलोमीटर पर आवर में बताना है। अब यार किलोमीटर पर आवर में बताना है ना, तो देखो बहुत दोस्तों को मेरे कंफ्यूजन होता है, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर में कैसे बदले और किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कैसे बदलें। और यहाँ पर गुना भी रहता है कि भाई पाँच बटे अठारह से गुना करना है कि अठारह बटे पाँच से, ये भी बड़ा कंफ्यूजन रहता है। तो देखो आप मेरे को ऐसे समझाओ कि आप ये देखो ये मीटर है और ये किलोमीटर है, इन दोनों में बड़ा कौन है? तो आप बोलोगे सर ऑब्वियस सी बात है किलोमीटर बड़ा है। तो बस अगर आप किलोमीटर पर आवर में बदलना चाहते हो तो आप यहाँ पर अठारह बटे पाँच से गुना करोगे क्योंकि अठारह बड़ा है, ठीक है। अब वापस अगर आप मानो उसको मीटर में बदलना चाहते हो ना, तो आप यहाँ पर किससे गुना करोगे, पाँच बटे अठारह से। यानी यदि आपको बड़ी संख्या की तरफ जानी है तो अठारह बटे पाँच का गुना लगाना है, और यदि आपको मीटर में आना है तो आपको सॉरी बड़ी संख्या में जानी है तो अठारह बटे पाँच का गुना लगाना है, और अगर आपको मीटर में आना है तो पाँच बटे अठारह का गुना लगाना है। हमने कहा देखो ये मीटर पर सेकंड में है, हमें किलोमीटर पर आवर में चाहिए, यानी ऊपर बड़ा वाला संख्या आएगा वो क्या आएगा अट्ठारह, और नीचे कितना आएगा पाँच आएगा। कोई समस्या की बात यहाँ पे आ जाइए, <clears throat> कोई दिक्कत आ जाइए। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर सवाल में अगर आप इसको बनाएंगे तो ठीक है, छह से आप काटेंगे तो दो बार में जाएगा, छह से काटेंगे तो आप तीन बार में जाएगा, पाँच और दो जो है वो दस को खत्म कर देगा, आठ इंटू तीन कितना हो जाएगा चौबीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आ भी जाओ इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा प्यारा सवाल, मैंने कहा ना धीरे धीरे हम लेवल को बढ़ाते चलेंगे, जैसे जैसे आपका लाइक बढ़ता चलेगा वैसे वैसे हमारा लेवल भी बढ़ता चलेगा। आ जाइए सवाल को देखिए क्या बोला गया। बोला गया देखो एक कार जो है ना जब अपने गति को बढ़ा देती है तीस परसेंट से तो वो किसी सर्टेन डेस्टिनेशन पे दो घंटे पहले पहुंच जाती है। ठीक है, आपने रफ्तार में कितने को बढ़ा दिया, तीस परसेंट बढ़ा दिया, तो समय कितना कम लगा, दो घंटे। बोला गया यूजुअल टाइम क्या लगेगा। ठीक है, उसको यूजुअल टाइम क्या लगेगा, मतलब यहाँ पर नॉर्मल जो टाइम लगता है वो क्या लगेगा। अब इस सवाल को करने के कई सारे तरीके, अगर आप वाकई में सवाल को करना चाहते हैं रेशियो से कर लीजिए, सेकंडों में बन जाएगा, लेकिन फिर भी हम आपको बता देंगे। मेरे भाई हमेशा एक बात ध्यान रखना, टाइम स्पीड डिस्टेंस में कुल मिलाकर तीन कंसेप्ट पढ़े जाते हैं और पढ़ाए जाते हैं। ठीक है, और वो कंसेप्ट क्या है तो यहाँ पर हम जानते हैं। पहला कंसेप्ट हम आपको सबसे पहले दे रहे हैं। देखिए फॉर्मूला क्या पढ़ते हैं आप, आप फॉर्मूला पढ़ते हैं स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, ये बात पढ़ते हैं। अगर सोचिए कि मैं आपके डिस्टेंस को ही कांस्टेंट कर दूं, मतलब मैं ऐसा कर दूं कि यार आपका डिस्टेंस जो है ना वो बदल ही नहीं रहा है, फिक्स है, आपका डिस्टेंस जो है वो कांस्टेंट है, तो स्पीड आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके, टाइम के। स्पीड आपका कितना प्रोपोर्शनल हो जाएगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा टाइम के, यानी स्पीड का रेशियो का उल्टा कौन होगा, टाइम का रेशियो होगा। उदाहरण के तौर पे जैसे हमारे मानिए पप्पू हैं, अपनी प्रिया को मिलने जा रहे हैं और यहाँ से जो है मुंबई जा रहे हैं प्रिया से मिलने। ठीक है, यहाँ से मुंबई की तो दूरी फिक्स है, अब मिलने की चूंकि बेचैनी है, यहाँ पर साजन मेरा उस पार है, मिलने को दिल बेकरार है, तो क्या करेंगे भाई साहब, फ्लाइट लेके जाएंगे। अब मान लीजिए फ्लाइट लेके जाएंगे तो फ्लाइट की स्पीड ज़्यादा होगी तो समय क्या लगेगा, कम लगेगा। लेकिन उधर से आने के बाद अब मिल चुके हैं, बेचैनी खत्म हो चुकी है, तो ट्रेन भी पकड़ के आ जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ट्रेन में क्या होगा, स्पीड कम होगा लेकिन समय ज़्यादा लगेगा। तो चूंकि दिल्ली और मुंबई के बीच की दूरी समान थी, ठीक है, तो आपने यहाँ पर क्या देखा, जब स्पीड बढ़ाया तो समय कम लगा, स्पीड को कम किया तो समय ज़्यादा लगा। वही वाला रिलेशन यहाँ पर लगता है, पप्पू प्रिया कंसेप्ट। ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे, कोई परेशानी की बात, तो बस उसी तरीके से ये सवाल भी हमारा था। हमने अपने स्पीड को बढ़ा दिया, स्पीड को बढ़ा दिया का मतलब क्या हो गया, तीस परसेंट बढ़ा दिया। तीस परसेंट का मतलब पहले रफ्तार हमारी दस थी तो अब रफ्तार हमारी कितनी हो जाएगी, तेरह।
और अगर स्पीड 10 से 13 हो रहा है तो मेरे भाई टाइम यहाँ पर कितना हो रहा है, तो यहाँ पर 13 से 10 हो जाएगा, ये हमारा टाइम हो जाएगा। कोई दिक्कत की बात यहाँ पे? बोलेंगे नहीं सर कोई दिक्कत की बात नहीं है। आ जाइए नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर टाइम में कितने यूनिट की कमी हुई, तो हम बोलेंगे यार तीन यूनिट की हमारी कमी हो चुकी है, ठीक है। और ये तीन यूनिट की जो कमी है ना, देखो ये दो घंटे के बारे में बता रही है। ये कितने के बारे में बता रहा है, तो हम बोलेंगे ये दो घंटे के बारे में बता रहा है, क्योंकि समय क्या लगा है, अब दो घंटे कम लगा है, समय अब दो घंटे कम लगा है, यानी ये जो दो घंटे है ना वो तीन यूनिट का मान है, दो घंटे जो है वो तीन यूनिट का मान है। हमसे बोला गया यूजुअल टाइम, यूजुअल टाइम का मतलब जानते हैं क्या होता है कि अगर वो सामान्य रफ्तार से चले तो कितना समय लगेगा, यानी यूजुअल का मतलब ये तेरह यूनिट का मान पूछा गया है। तो हम बोलेंगे देखिए जनाब बात ऐसी है ना कि ये जो दो घंटे हैं वो कितने का मान है, तीन का, हमें कितने का निकालना है, तेरह का। छब्बीस बटे तीन, छब्बीस बटे तीन को आठ सही दो बटे तीन भी लिखा जा सकता है, यानी आठ घंटे चालीस मिनट। ऑप्शन नंबर जो है वो C for Kattappa is the correct answer. अब बोलोगे सर ऐसे कैसे लिख दिया आप सी फॉर कटप्पा, हमको नहीं समझ में आया, हमको दोबारा समझाइए, हमको नहीं समझ में आया ये कैसे लिख दिया। मेरे भाई यहाँ पर इसको क्या लिख सकते हैं आप, छब्बीस बटे तीन लिख सकते हैं, बोलेंगे हाँ। इसको जब आप भाग करेंगे तो ये आठ सही दो बटे तीन आ जाएगा, तो बोलेंगे हाँ। आठ घंटे का मतलब तो आठ घंटे हो गया, दो बटे तीन है ना, जब यहाँ पर ये फ्रैक्शन में आ जाए तो इसको साठ से गुना किया जाता है, तो दो बटे तीन को आप साठ से गुना करेंगे तो आप बोलेंगे सर देखो तीस से दो बार में काटा तो यानी चालीस मिनट, यानी अब जाकर समझ में आया, हाँ सर अब समझ में आया कि ऑप्शन नंबर सी ही क्यों आंसर है, ठीक है। समझ में आ गया बात यहाँ पे। तो अभी पप्पू प्रिया कंसेप्ट से क्लियर हुआ कि नहीं हुआ यहाँ पे कि स्पीड का उल्टा कौन, टाइम हो गया, ठीक है। चलिए आ जाइए, आज एक से एक कंसेप्ट आप लोगों को देख के है ना हम यहाँ पर समझाने वाले। दस से तेरह कहां से आया, वाह भाई साहब ताली हो जाए एक बार कमेंट बॉक्स में के लिए हमारे भाई के लिए। अरे भैया तीस परसेंट रफ्तार तुम बढ़ाए हो तो ये तीस परसेंट का मतलब क्या होता है, तीन बटे दस होता है, यानी यहां पर दस में तीन का इंक्रीमेंट हो गया। पहले रफ्तार दस की थी, अब उसमें तीन बढ़ गया तो तेरह हो गया। अगर बीस परसेंट बोला होता तो बीस परसेंट का बट्टा कितना होता है, एक बटे पांच। आज जो हमने बैच स्टार्ट किया उसमें अगर आप देख लेते तो पता चल जाता कि तीस परसेंट का मतलब तीन बटे दस होता है। फ्री भी है क्लास, जाके एप्लीकेशन पे देख लीजिएगा। आज हमने जो अपना बैच स्टार्ट किया चैंपियंस फोर पॉइंट ओ, उसमें पूरा का पूरा बेसिक पढ़ाया है। आप सभी को न्योता है और निमंत्रण है कि जाते हैं एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए और जाकर आज की जो चैंपियंस फोर पॉइंट ओ की परसेंटेज की पहली क्लास है वो सब के लिए फ्री है। जिनका थोड़ा बहुत परसेंटेज इधर उधर डगमगाया हुआ है वो जाकर जरूर देख लेंगे, ठीक है, कि कैसे परसेंटेज को कन्वर्ट करते हैं फ्रैक्शन में। आ जाइए नेक्स्ट सवाल देखिए। अगला सवाल बोला गया है कि एक ट्रेन जो है ना जिसने अपने रफ्तार को दो बटे पांच से क्या कर दिया है, कम कर दिया है, ठीक है, और वो किसी गंतव्य स्थान पर तीन घंटे विलंबित पहुंचती है। और यहां पर रफ्तार को कम किया गया और पीछे वाले क्वेश्चन में रफ्तार को बढ़ा दिया गया था।
अब बात करते हैं सेम पप्पू प्रिया कंसेप्ट लगा सकते हैं कि नहीं लगा सकते हैं? बोलेंगे हाँ गुरुदेव बिल्कुल पप्पू प्रिया कंसेप्ट लगाएंगे। तो हम बोलेंगे यहां पर देखो, बात करते हैं स्पीड को लेकर, तो स्पीड में देखिए यहां पर, तो स्पीड को जो है उसने कम किया है दो बटे पांच से, यानी पहले उसका रफ्तार पांच था ना, तो उसमें दो की कमी हो गई है। पहले रफ्तार पांच था, ठीक है, जाने का रफ्तार पांच था, तो उसके बाद उसमें दो की कमी हो गई, यानी रफ्तार कितना हो गया तीन। तो समय जो लगेगा वो क्या लगेगा, इसका उल्टा, यानी समय जो हो जाएगा वो तीन से पांच हो जाएगा। कितना यूनिट अधिक समय लग रहा है, तो दो यूनिट अधिक समय लग रहा है। सवाल में हमसे क्या बोला गया है, तो वो तीन घंटा विलंब पहुंच रहा है, यानी क्या यही दो यूनिट हमारे तीन घंटे के बराबर है, तो बोलेंगे हाँ जी यही तीन घंटे दो यूनिट के बराबर है। प्रेजेंट टाइम पूछा जा रहा है, याद रखना आज का समय। तो हम बात करेंगे तो बोलेंगे देखो ये जो तीन है ना, ये कितने का मान है, दो का, और प्रेजेंट का मतलब ये पांच यूनिट का मान हमसे पूछा जा रहा है, यानी पांच से गुना करेंगे। पंद्रह का आधा कितना होता है, साढ़े सात घंटे। Option number D for Devsena. ठीक है, पप्पी प्रिया नहीं बोले हैं भाई जी, विशाल गिरी जी पप्पू प्रिया बोले हैं, बहुत ज्यादा आपको सुनाई देता है, समझे हैं, बदमाश हो रखे हैं एक नंबर के भाई साहब। <clears throat> सुनो, पप्पू प्रिया बोल रहे हैं, लड़का पप्पी प्रिया सुन रहा है। मन में जो है ना, जो ख्याल होते हैं वही जुबान पर भी आते हैं, इस बात को ध्यान रखो, ठीक है। <laughs> चलो आ जाओ यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया, अगला सवाल कहा गया है कि एक कार है वो कितने की दूरी तय कर रही है, 144 किलोमीटर की, कितने घंटे में, 1.8 घंटे में। बोला गया in what time will it cover double the distance when it speed is increased by 20%। सवाल देख लीजिएगा जनाब, 2020 का क्वेश्चन है cgl का, ठीक है, आएगा यहां पर पेपर में, इतना हम कह रहे हैं। 144 किलोमीटर की दूरी को 1.8 घंटे में वो तय कर रही है, और कहा गया कि बताओ कितने समय में, ठीक है, in what time will it cover double the distance, उसी दूरी का डबल, ठीक है, वो कितने समय में तय करेगी अगर वो डिस्टेंस को भी डबल कर दे और अपनी रफ्तार को भी 20% बढ़ा दे। अगर वह डिस्टेंस को भी डबल कर दे और अपनी रफ्तार को भी 20% बढ़ा दे। हमने कहा यार बड़ा शानदार बात है यार, बड़ा अच्छा बात बोला आपने, ठीक है। बात करते हैं सबसे पहले स्पीड को लेकर, तो जैसे मानिए हमारे मोहित जी हैं, ठीक है, तब से कमेंट किए जा रहे हैं एकदम। तो चलिए हमारे मोहित जी हैं, मोनू है हमारा, मोहित नहीं मोनू है हमारा। मोनू हमारा 144 किलोमीटर जा रहा है, कितने में, 1.8 घंटे में। मोनू की रफ्तार क्या होगी, बोलोगे सर स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी 144 बटे क्या हो जाएगा 1.8। अभी इसको ऐसे रहने दो, काटना मत। 90% बच्चे क्या करेंगे, यहीं पर एकदम काट कूट करना शुरू कर देंगे, तलवार भाजना शुरू कर देंगे। ऐसा नहीं करना, सब्र रखो, पेशेंस रखो, ठीक है, धक्का मुक्की नहीं करने का, सब्र रखने का। तो बस वही बात है यहाँ पे, स्पीड बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ चौवालीस बटे वन 1.8। कहा गया कितने समय में, कितने समय में हमें जो है उस दूरी का डबल तय करना है और रफ्तार भी 20% बढ़ा देनी है। यानी अब हमें टाइम निकालना है और टाइम का मतलब क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। टाइम का मतलब क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। इसी डिस्टेंस का दो गुना, यानी 144 का कितना गुना, दो गुना यहां पर तय करना है। और स्पीड कितना बढ़ जाएगा, तो स्पीड हमारा कितना से 20% से बढ़ जाएगा। अब 20% की बात करें यहां पर ना, ठीक है, 20% की मेरे भाई बात करें यहां पर, तो 20% का बट्टा कितना होता है, तो बोलोगे सर 20% का बट्टा एक बटे पांच होता है, यानी 5 में एक की बढ़त हो जाएगी। यानी जो यहां पर स्पीड है, स्पीड कितनी है 144 बाई 1.8, यह अपने आप को 20% बढ़ा लेगा, यानी अपने आप का छह बटे पांच हो जाएगा। मैंने कहा था ना काटना कूटना मत, ऑटोमेटिक बहुत फायदा होगा। अब 1.8 इंटू फाइव ये ऊपर चला जाएगा, 1.8 इंटू फाइव कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। तो लिख लो जरा यहाँ पे 1.8 और इंटू कितना हो जाएगा 5। यहाँ का दशमलव उड़ाओगे तो नीचे कितना आ जाएगा 10, तो आप इसको अठारह बटे दस भी लिख सकते हो। अब देखो कितने प्यार से एकदम मक्खन की तरह सारा का सारा कट जाएगा। यहां पर ये इसको काट देगा बड़े प्यार से, 6 इसको काट देगा कितनी बार में, 3 बार में, और 2 और 5 मिलकर 10 को काट देंगे। समय कितना आ जाएगा 3। Option number C is the correct answer. इसीलिए तो बोले शुरू में मत काटो, क्योंकि मुझे पता है कि बाद में जाके वो कटने ही कटने हैं। ठीक है, समझ में आया। अब इसी चीज को लेकर पेपर में परेशान होते हो, गुरु जी बड़ा कैलकुलेटिव सवाल आया था, अरे कुछ भी नहीं था यार। ठीक है, आ जाओ यहाँ पे अगला सवाल देखो। अगला सवाल बड़ा प्यारा सवाल है, कई सारे क्वेश्चंस एकदम चुन चुन के लेके आए हैं, सारे टाइप को हम कवर अप कराएंगे। हर सवाल में आपको एक नया टाइप मिलेगा, पुराना पैटर्न बिल्कुल नहीं, घिसा पिटा पैटर्न बिल्कुल नहीं, एकदम नया और अपडेटेड क्वेश्चन मिलेगा। ठीक है, चलिए आ जाइए। Sir can you suggest best platform पर मॉक टेस्ट? यार देखो इसमें है ना, मतलब मैं क्या सजेस्ट करूं, बोलूंगा तो बोलोगे सर किसी का प्रमोशन कर रहे हैं आप, बट मुझे जहां तक लगता है कोई भी ऐसी प्लेटफॉर्म हो जिसके अंदर ये दो खासियत हो, एक तो वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करवा रहे हो और दूसरा उनके थोड़े से सॉल्यूशंस अच्छे हो ना, तो मुझे लगता है कि हाँ यार आप वहीं प्लेटफॉर्म पर जाया करो और उन्हीं प्लेटफॉर्म के जो है ना यहाँ पर क्या किया करो, ठीक है, मॉक लगाया करो। क्योंकि मैंने अक्सर ये भी देखा है कि अगर मैं किसी चीज़ को प्रमोट करता हूँ तो फिर लोग उसको अपनी वीडियो बनाकर डालना शुरू कर देते हैं। ठीक है, तो इसीलिए हो जाता है ना, फिर बाद में वो बच्चों को भी गुमराही के माध्यम से जो है वो हो जाता है, तो इसलिए मैं नहीं चाहता। बस आप इन बातों का, दो बातों का ध्यान रखना कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हो उनके अंदर और सॉल्यूशंस हो। ठीक है, आ जाइए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल देखते हैं। बोला गया एक ट्रेन जो है ना वो अपनी रफ्तार को 70 किलोमीटर प्रति घंटे से कम करके 60 किलोमीटर प्रति घंटे पे आ जाता है, 62 पे, और इसके चलते वह किसी गंतव्य स्थान पर एक घंटे विलंब पहुंचता है। तो यहां पर हमसे डिस्टेंस पूछा गया है।
क्या पूछा गया है? डिस्टेंस पूछा गया है कि भैया डिस्टेंस क्या होगा। तो कोई परेशानी की बात नहीं है, आराम से करेंगे। सेम सवाल, पप्पू प्रिया कंसेप्ट। कौन सा? पप्पू प्रिया कंसेप्ट। क्योंकि जब भी स्पीड को घटाने की बात होगी ना और समय ज्यादा लगेगा या कम लगेगा तो पप्पू प्रिया कंसेप्ट। समझ में आ गया? हमारे अनुराग जी भी यहाँ मुस्कुरा रहे हैं पूरा का पूरा। तो बताइए पहले स्पीड कितना था? तो सत्तर था। अब स्पीड कितना हो गया? तो बासठ हो गया। यानी यहाँ पर इनका अनुपात कितने का है? तो काटेंगे तो बोलेंगे सर पैंतीस और इकतीस का अनुपात है। अगर हम बात करें टाइम को लेकर तो टाइम क्या हो जाएगा? इनका उल्टा, यानी इकतीस और पैंतीस का हो जाएगा। हमें बताइए जरा कितना यूनिट अधिक समय लगा? तो वहीं चार यूनिट अधिक समय लगा। और ये चार यूनिट का मान जनाब कितना है? चार यूनिट का मान आपका एक घंटा है। अगर हम एक घंटे को लिखे तो चलो एक घंटा रहने दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। समझ में आ गया बात। यहाँ पे चार यूनिट का मान एक घंटा। तो अगर हम यहाँ पर ये देखें ना, हमें क्या निकालना है? डिस्टेंस। और डिस्टेंस निकालने के लिए दो चीजों की आवश्यकता होती है, स्पीड और टाइम। क्या होता है? स्पीड और टाइम। अब आप मुझे बताइए यहाँ पर, यहाँ रफ्तार कितना है? तो बोलोगे सत्तर का। और यहाँ टाइम लग कितना रहा है? तो इकतीस यूनिट लग रहा है। ध्यान से सुनिएगा, इकतीस यूनिट लग रहा है, ठीक है। तो आप बोलेंगे सर देखो चार यूनिट का मान एक घंटा, यानी ये जो एक घंटा है वो कितने का मान है? चार का मान है। हमें कितने का निकालना है? इकतीस का। तो ये हमारा हो जाएगा आपका टाइम। तो ये स्पीड हो गया और ये आपका टाइम हो गया। आप चाहेंगे ना तो ये भी स्पीड लेकर काम कर सकते हैं, बासठ को भी ले लेंगे ना तो बासठ आपकी रफ्तार हो जाएगी। फिर उस केस में आपको पैंतीस यूनिट का मान लेना पड़ेगा। दूसरी बात, बहुत बच्चे गलती क्या करते हैं, यहाँ पर ऊपर में जो है ना पैंतीस और इकतीस ले लेते हैं, वो मत लीजिएगा मेरे भाई, ठीक है, वो नहीं लेना है आपको। स्पीड के जगह पे जो एग्जैक्ट वैल्यू है वो लेनी है और आपका जो टाइम आएगा वो एग्जैक्ट आएगा वो लेना है। अब आप यहाँ पर इनको काट के देखिए, सात एकम सात हो गया, सात तिरके इक्कीस हो गया, तो इक्कीस सौ सत्तर और बट्टे में कितना हो जाएगा? चार। काट लो जरा, चार पचे बीस, ठीक है, चार चौके सोलह, चार दूनी आठ, पाँच सौ बयालीस के बाद जो भी दिखेगा उसी को टिक मार दो। Option number C is the correct answer. पूरा कौन सा हमें करना है यहाँ पर बैठ के सवालों को एकदम प्यार से बेसिक बेसिक से सारी चीजें हम आपको बता रहे हैं ताकि आप समझते चलें, क्योंकि पहले आपको पेपर में सवाल बनाना जरूरी है, ठीक है। फिर शॉर्ट ट्रिक और ट्रिक तो हम आराम से देख लेंगे। सर cgl और सीएपीएफ कौन सा बेस्ट है? मैं हमेशा बोलूंगा सीएपीएफ बेस्ट रहेगा, ठीक है, अगर आपको फील्ड जॉब करनी है तो अंकित दुबे। लेकिन अगर आपको जो है थोड़ा बहुत एडवेंचर एडवेंचर में रहना है और थोड़ा सा जो है डेस्क जॉब की तरफ अगर आप मूव ऑन करते हैं तो cgl जो है वो बेस्ट रहेगा। क्योंकि मेरे खुद के एक दोस्त हैं जो ऑलरेडी असिस्टेंट कमांडेंट है और असिस्टेंट कमांडेंट में बहुत अच्छी वो सैलरी भी जनरेट कर रहे हैं, ठीक है, और बहुत अच्छी उनकी लाइफ भी है यहाँ पे। लेकिन जो मैंने महसूस किया वो ये किया कि अधिकतर मैं उनको देखता हूँ ग्राउंड ड्यूटी पर ही, फील्ड ड्यूटी पर ही, कभी यहाँ कभी वहाँ कभी वहाँ, ठीक है। तो एक जो है ना यहाँ पर एडवेंचर उनके लाइफ में काफ़ी ज़्यादा है, यहाँ तक कि वो अभी दो तीन कंट्री भी घूम कर आ चुके हैं अपने गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है। लेकिन जो डेस्क जॉब वाली बात है वो नहीं है। तो आप पहले डिसाइड कर लीजिए, अगर आपको आगे चल के यूपीएससी या किसी अदर चीज़ों की तैयारी करनी है तो आप ssc का दामन पकड़िए। लेकिन अगर आपको नहीं सेटिस्फाई ही रहना है अपने जॉब से और एकदम मौज मस्ती वाली जिंदगी जीनी है तो सीएपीएफ का हाथ जो है वो पकड़िए।
ठीक है, चलो आ जाओ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पर प्यारा सा क्वेश्चन, ट्रेन का टुच्चा सा प्यारा सा क्वेश्चन। आज आप लोग वीडियो शेयर नहीं कर रहे हो यार, करते रहा करो, हजार लाइक तो पार हो जाने थे। कहा गया देखो 240 मीटर लॉन्ग ट्रेन है जो 360 मीटर के लंबी टनल को पार करती है 30 सेकंड में, तो उस ट्रेन का रफ्तार क्या होगा। अधिकतर आपने देखा, आपने क्या पढ़ा पढ़ा सर देखो बात ऐसी है ना, अब ट्रेन वाला जो है वो थोड़ा सा हम कंसेप्ट आपको बता देते हैं, चंद सेकंड में हम आपको ट्रेन का कंसेप्ट रिवाइज करा देंगे। और क्यों कराएंगे, क्योंकि ये आपका बहुत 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 महत्वपूर्ण होने वाला है। और किसके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है मेरे भाई, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है chsl वाले सभी छात्रों के लिए, क्योंकि इससे chsl में और mts में भर भर के सवाल आते हैं, तो ध्यान रख लीजिए। ट्रेन में कुछ भी नहीं करना, ट्रेन के कई सारे केसेस बनाए जाते हैं। सबसे पहले देखिए अनुराग जी, आप भी इधर देख लीजिए, पढ़िए, ठीक है। अनुराग जी भी एकदम बदमाश हो गए हैं, पढ़ाई वढ़ाई करते नहीं है, घर वालों को शिकायत करनी पड़ेगी। देखिए यहाँ पे, <clears throat> तो यहाँ पर हम बात करते हैं ट्रेन के कंसेप्ट की। तो ट्रेन के कंसेप्ट में कई सारे केस बनते हैं। सबसे पहला जो केस बनता है वो ये बनता है कि जब हमारा जो ट्रेन है ना, ये वाला मेरे भाई, ये ट्रेन हमारे किसी पोल को पार करे। किसको पार करेगा? पोल को पार करेगा। समझ में आ गया। दूसरा वाला केस क्या होता है कि ये ट्रेन मेरे भाई जो है ना, पोल को नहीं पार करे, किसी दूसरी ट्रेन को पार कर लेगा यहां पर ये, ठीक है, या फिर किसी ब्रिज को पार कर लेगा, ठीक है, या फिर किसी भी ऐसे ऑब्जेक्ट को या फिर किसी प्लेटफॉर्म को पार कर लेगा। ऐसे बड़ा बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन पूछा जाता है, इससे मजा आता है सवालों को बनाने में एकदम, ठीक है। आपसे ऐसा बोल देगा कि एक प्लेटफॉर्म को जो है, मान लीजिए कि ये जो है यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म को ये पार कर रहा है, तो केसेस हमारे काफी सारे हो गए, पोल को पार करेगा या ट्रेन को पार करेगा या प्लेटफॉर्म को पार करेगा। अब ऐसे ऐसे केसेस में क्या फॉर्मूला लगाएंगे, बच्चा रटते रहता है बेचारा एकदम दुखी आत्मा बन के, किताबों में जो है हाँ गड़ाए रहेगा और रटते रहेगा। पूछेंगे काहे रट रहे हो, तो गुरुजी बोले थे रटने को इसीलिए रट ले। हम बोले समझाने को नहीं बोले तो नहीं, नहीं समझने को बोले, खाली रटने को बोले इसीलिए रट रहे। अब समझो चुपचाप प्यार से, बड़ा प्यार से समझो। देखो ट्रेन जब है ना, तो ट्रेन की भैया अपनी रफ्तार होती है, सीधी सी बात है, और ट्रेन की अपनी लंबाई भी होती है। मैं बस आपको एक टेक्निक सिखा रहा हूं, उस टेक्निक के माध्यम से आप अपना इक्वेशन खुद बना सकते हैं। और टेक्निक क्या होगा आपका, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। अब यहां पर ये तो हर किसी को पता है, बोलोगे नया क्या बता दिए, तो इसमें नया हम आपको ये बताएंगे कि देखिए यहां पर, यहां पर जब भी आप कोई भी केस लेंगे ना, दुनिया में रिलेटिव स्पीड का आप कोई भी केस लेंगे तो आप उसमें दो बातों पर ध्यान देना, और दो बातों पर ध्यान का देना, या उल्टा ऐसे भी लिख सकते हो, टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब इन दो बातों पर ध्यान आपको यह देना है कि आप जो भी दो लोगों को आपस में रिलेटिव में कंपेयर कर रहे हो ना, क्या उनके पास डिस्टेंस है? अगर दोनों के पास डिस्टेंस होगा तो दोनों का डिस्टेंस लेना, अगर एक के पास डिस्टेंस होगा तो एक ही का डिस्टेंस लेना। और स्पीड में हम आपको बताएंगे स्पीड में आपको क्या करना है, तो स्पीड में बस आपको इतना ध्यान रखना है, क्या दोनों के पास स्पीड है? अगर दोनों के पास स्पीड है और दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं तो स्पीड को माइनस करेंगे।
और अगर दोनों के पास स्पीड है और दोनों अपोजिट डायरेक्शंस में आ रहे हैं आमने सामने, तो स्पीड को प्लस कर देंगे। बस यही होता है, और इसके अलावा कोई कंसेप्ट नहीं होता, फालतू के कंफ्यूजन्स होते हैं। जैसे मानो जब कोई ट्रेन किसी पोल को पार करती है, तो अगर हम इस केस में बात करें तो जो हमारा टाइम लगेगा, अब यहां खुद बताओ ना, क्या किसी पोल का लंबाई होता है? यहां पे पोल ऊंचा होता है, लंबा नहीं होता। लंबाई की बात कर रहा हूं मैं, यानी यहां पर लंबाई ट्रेन के पास होगी लेकिन पोल के पास कोई लंबाई नाम की कोई भी चीज नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद बात करें स्पीड में, तो क्या पोल के पास कोई रफ्तार है? नहीं है। अब मानो कोई मैन भी यहां पर खड़ा एकदम मूर्ति बन के मुस्कुरा रहा है और इंतजार कर रहा है, अंदर बैठी लड़की को टाटा बाय बाय कर रहा है, क्या इसके पास भी कोई रफ्तार है? कुछ भी नहीं है। यानी जब भी कोई ट्रेन किसी इंसान को या पोल को पार करती है तो जो समय लगता है बराबर डिस्टेंस, डिस्टेंस में क्या लेंगे तो ट्रेन की लंबाई, और स्पीड में क्या लेंगे तो ट्रेन का स्पीड। ये बड़ा प्यारा टाइप हमारा बन जाता है। अब इसी में अगर मान लो ऐसे भी बोले, जैसे वो कहानी नहीं सुनी मैंने, मरे हुए हाथी को चलते हुए देखा, यानी कहने का मतलब ये है कि हाथी मरा हुआ था और हम चल रहे थे और तब हम उसको देखे। सेम तरीके से यहां पर इस ट्रेन ने इस इंसान को चलते हुए देखा मानो। अब जब ये व्यक्ति चलेगा ना, देखो जब तक ये स्थिर है तब तक इसके पास कोई चाल नहीं है, लेकिन जब ये चलना शुरू करेगा तो दो दिशाओं में चलेगा, या तो ट्रेन को देख के भागेगा या ट्रेन की तरफ आएगा। गुस्सा आया तो ट्रेन के सामने आएगा, ठीक है, और जिंदगी प्यारी है तो ट्रेन से दूर भागेगा। जब ये ट्रेन की तरफ आएगा ना तो इसके स्पीड को क्या करोगे, जोड़ दोगे, speed of train plus speed of man. और जब यहां से दूर भागेगा, जब एक ही दिशा में जाएगा तो स्पीड को घटा देना। तो यहां पर दो केस बनते हैं, पहला केस बनता है जब आदमी स्थिर होता है और दूसरा केस बनता है जब आदमी भाग रहा होता है, ठीक है। अब बात करते हैं यहां दूसरे नंबर केस की, जब मेरे भाई कोई भी ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को या फिर किसी पोल को या फिर किसी ब्रिज को, पोल नहीं, किसी प्लेटफॉर्म को या किसी ब्रिज को पार करती है। अब जब ये प्लेटफॉर्म या ब्रिज को पार करेगी ना तो इसके पास भी लंबाई होगा और इन दोनों के पास भी लंबाई होगा, होगा कि नहीं होगा? तो बोलोगे हाँ गुरुदेव। तो उस केस में जो टाइम लगेगा वो क्या लगेगा, डिस्टेंस के केस में दोनों के पास लंबाई है तो दोनों का लंबाई लो, यानी बोलोगे ट्रेन का भी लंबाई लेंगे और प्लेटफॉर्म का भी लंबाई लेंगे। स्पीड की बात करते हैं, कभी आपने देखा है प्लेटफॉर्म को भागते हुए, ब्रिज को भागते हुए? नहीं भागते हुए, यानी इनके पास रफ्तार नहीं है। किसके पास है? बस ट्रेन के पास है। तो यहां पर स्पीड के जगह पे स्पीड ऑफ ट्रेन ले लेंगे। समझ में आ गया बात यहां पे या नहीं आया? बोलोगे हाँ सर समझ में आ गया। अब बात करते हैं तीसरे नंबर केस की, जब यहां पर कोई ट्रेन किसी दूसरे ट्रेन को पार करती है तो इस केस में जो हमारा टाइम लगेगा वो क्या लगेगा? तो बोलोगे सर टाइम बराबर डिस्टेंस। अगर यहां पर इस ट्रेन का डिस्टेंस टी वन है और इस ट्रेन का डिस्टेंस जो है मानो टी टू है, तो बोलेंगे सर यहां पर जो है ना लंबाई, डिस्टेंस में क्या लेंगे, दोनों के पास लंबाई है।
दोनों के पास लंबाई है तो L T one plus L two T two. और बात करेंगे यहां पर स्पीड को लेकर, तो दोनों के पास स्पीड है। यदि वो आमने सामने आ रहे हैं अपोजिट डायरेक्शन में तो स्पीड को आप जोड़ देना, और यदि यहां पर जो है वो एक दूसरे से दूर जा रहे हैं तो स्पीड को क्या करेंगे, घटा देंगे। ये बात क्लियर है या नहीं क्लियर है बताइए जल्दी से, समझ में आ गया? चलिए, तो सेम तरीके से हमारा ये सवाल था, टुच्चा सवाल था खैर ये तो, बट हमने सोचा कि हम पांच मिनट में आपको जो है यहां पर ट्रेन का कंसेप्ट बता दें। अगर किसी मेरे भाई को इतना दूर का कंसेप्ट पसंद आया होगा तो वो अपने चैनल पर इतनी की वीडियो क्लिप निकाल कर भी डाल सकता है, कोई इशू की बात नहीं है, ताकि बच्चों को ये भी समझ में आ जाए। आ जाइए, अब नेक्स्ट बात करते हैं यहां पर इस सवाल को लेकर। इस सवाल में कहा गया है यहां पर, ठीक है, कि एक 240 मीटर लंबी ट्रेन है जो 360 मीटर लंबी टनल को 30 सेकंड में पार करती है। ट्रेन किसको पार कर रही है? टनल को पार कर रही है। लंबाई किसके पास होगी? ट्रेन के पास भी और टनल के पास भी, लेकिन स्पीड किसके पास होगा? बस ट्रेन के पास। फॉर्मूला क्लियर, माइंड में क्वेश्चन क्लियर कैसे बनाना है? बोलोगे हाँ सर। टाइम बराबर क्या हो गया? डिस्टेंस अपॉन स्पीड हो गया। डिस्टेंस किन दोनों के पास है? तो डिस्टेंस ट्रेन के पास भी है और टनल के पास, तो बस दोनों को जोड़ दो। 360 में 240 को जोड़ दोगे कितना हो जाएगा? 300, 200, 500, 600 हो जाएगा। और बात करते हैं स्पीड को लेकर, स्पीड किसके पास है? तो स्पीड भैया बस हमारे ट्रेन के पास है। स्पीड हमारे बस ट्रेन के पास है, तो उसकी स्पीड को क्या मान लेंगे? एस मान लेंगे। टाइम कितना लगा है? 30 सेकंड लगा है। अब ये देखो, ये सेकंड में है और ये हमारा मीटर में है, तो रफ्तार किस में आ रही होगी? रफ्तार मीटर पर सेकंड में आ रही होगी। यानी 30 ने जब इसको काटा होगा तो कितनी बार में काटा होगा? 20 बार में। तो रफ्तार हमारी आ गई 20 मीटर पर सेकंड। हमसे किसमें पूछा है? किलोमीटर पर आवर में। तो हम बोले थे ना, जब छोटे से बड़े में मूव करेंगे तो अट्ठारह बटे पांच से गुना करेंगे, पांच से काटो चार बार में, अट्ठारह चौके बहत्तर, ऑप्शन नंबर सी फॉर, ठीक है। कह भी दो कि एक बार प्यार है, इस मैराथन से प्यार है, इस 60 दिन 60 मैराथन से प्यार है, इस maths के क्लास से प्यार है, आपके अपने परिवार से प्यार है, Rankers gurukul से प्यार है, ठीक है। बाद में थोड़े बहुत हम भी आ जाएं तो बोल देना हमसे भी प्यार है। आ जाओ अगला सवाल देखो। अगला सवाल यहाँ बड़ा प्यारा क्वेश्चन बोला गया है आपसे। बोला गया देखो, एक लड़का है, रफ्तार है उसकी 25 किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक है, जाने की, और आने की रफ्तार है 4 किलोमीटर प्रति घंटा। कुल मिलाकर उसको 5 घंटे 48 मिनट लगते हैं। तो बोला गया बताओ find the distance from his village to school. अब देखो ये लड़का हमारा नवाजुद्दीन सिद्दीकी है, ये बचपन की बात है, चलो नवाजुद्दीन सिद्दीकी की छोड़ो हटाओ, ये लड़का हमारा मोनू है, ठीक है, चलो मोनू को भी छोड़ो हटाओ, ये लड़का हमारा अनुराग है, ठीक है। ये भाई साहब जो हैं घर से निकलते हैं पढ़ने के बहाने, लेकिन पहुंचते हैं केजीएफ चैप्टर 2 मूवी देखने, ठीक है। और चैप्टर 2 मूवी देखने निकलते हैं तो एकदम भाग भाग के जाते हैं, यार भैया सो हमारा ना छूट जाए 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। लेकिन जब मूवी देख के आ रहे होते तो पूरे रास्ते यहाँ पर यही सोच रहे आते हो कि भैया जो है चैप्टर 3 कब आएगा, और इसीलिए इनकी रफ्तार धीरे हो जाती है। कुल मिलाकर 3 घंटे का मूवी का शो था और बाकी इनको आने जाने में समय लगा होगा, तो कुल मिलाकर 5 घंटे 48 मिनट लगे, यानी गए भी आए भी समय कितना लगा, 5 घंटे 48 मिनट। तो यहां पूछा गया है बताओ जो दूरी है ना, उनके घर से और यहाँ पर उनके जो है यहाँ पर स्कूल की वो कितनी है, ठीक है। अब देखो क्या होता है, दो कंसेप्ट होते हैं, मैं वापस से बोलूंगा। एक हमारा होता है, देखो दो कंसेप्ट हो गए, एक हमारा होता है कंसेप्ट ऑफ टोटल टाइम, ठीक है, और दूसरा होता है हमारा डिफरेंस ऑफ टाइम। अगर हम बात करते हैं टोटल टाइम का तो ये क्या होता है, और दूसरा बोलोगे सर डिफरेंस ऑफ टाइम तो ये क्या होता है। और सेम चीज हमारा इस्तेमाल होता है किसमें, तो सेम चीज हमारा इस्तेमाल होता है बोट एंड स्ट्रीम में भी, नाव और धारा में भी। कैसे इस्तेमाल होता है वो समझिए। जैसे मानिए यहां पर आपका स्कूल है और यहां पर आपका घर है। जब आप यहां पर x के रफ्तार से जाते हैं और जब आप यहां पर y के रफ्तार से आते हैं और इस तरीके से कुल मिलाकर आपको t समय लगता है ना, तो जो आपका डिस्टेंस होता है वो क्या होता है बताइए। तो आप बोलेंगे सर डिस्टेंस हमारा क्या होगा बताओ। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, the nation wants to know कि यहां पर जो है आप क्या फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे। तो आप बोलेंगे सर देखो टोटल टाइम हमारा कितना लगा, टोटल टाइम हमारा टी लगा है, यानी जाने में टी वन टाइम लगा था, आने में टी टू टाइम लगा था, और ये किसके बराबर, टी के बराबर। टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अगर हम डिस्टेंस को डी मान लें और यहां से जाने की स्पीड को एक्स मान लें, अगर वहां से डी मान लें और आने की स्पीड को वाई मान लें, तो ये बराबर हो जाएगा हमारा इसके, ठीक है। अगर हम मान लो यहां पर कॉमन ले लेते हैं तो बोलेंगे सर डी, <clears throat> यहां डी कॉमन ले लेंगे तो बोलेंगे sir one upon x plus one upon y बराबर हो जाएगा किसके सर, टी के। मैं आपको फॉर्मूला ही निकाल के दिखा दे रहा हूं। आप बोलेंगे sir d into x plus y divided by मेरे भाई एक्स वाई बराबर हो जाएगा किसके, तो टी के। फर्दर अगर आप यहां से बोलोगे एक लाइन और, तो आप ऐसा कह सकते हो कि सर डिस्टेंस बराबर time into x y divided by x plus y. मैं डायरेक्ट आपको ये सवाल का फॉर्मूला बता सकता था, लेकिन फिर उस केस में आप पूछते कि सर ये आया तो आया कहां से। समझ रहे हैं मेरी बात को? आप डायरेक्ट याद कर सकते हैं कंसेप्ट ऑफ टोटल टाइम में कि जब हम x के रफ्तार से जाते हैं, y के रफ्तार से आते हैं और दूरी समान होती है, तो जो डिस्टेंस होता है वो क्या होता है, x y upon x plus y into कितना, टी हो जाएगा मेरे भाई, ये ध्यान रखिएगा। तो अगर मान लीजिए यहां पर हमारा डिस्टेंस टोटल टाइम के केस में ये फॉर्मूला बन रहा है, तो डिफरेंस वाले केस में क्या बनेगा, तो बोलोगे सर जहां डिफरेंस होगा ना तो उस केस में डिस्टेंस बराबर क्या हो जाएगा, x y divided by x minus y, क्या हो जाएगा एक्स माइनस वाई और इंटू क्या हो जाएगा मेरे भाई टी के। एक बच्चे को ये फॉर्मूला याद है तो वो सवालों को चंद सेकंडों में बनाने वाला है, ठीक है। सर प्लीज रिमाइंडर थ्योरम करवा दीजिए। अरे भैया खतरनाक आदमी हो, पढ़ा रहे हैं टाइम स्पीड डिस्टेंस, बात कर रहे हो रिमाइंडर थ्योरम की, इतनी बेचैनी है मतलब है। आ जाओ देखो, तो बोला गया 25 के रफ्तार से गए, 4 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आए, यानी जो हमारा टोटल देखो डिस्टेंस बराबर क्या हो जाएगा, तो डिस्टेंस बराबर बोलोगे सर डिस्टेंस बराबर आपने अभी बताया था, और क्या बताया था, X Y divided by x plus y into कितना हो जाएगा मेरे भाई, टी के हो जाएगा।
ठीक है, हमें यहाँ डिस्टेंस निकालना है। जाने की रफ्तार कितने की है, तो 25 की है। आने की रफ्तार कितने की है, 4 की है। 25 जमा 4 कितना हो जाएगा, 29 हो जाएगा। और समय इनको कुल मिलाकर कितना लगा, तो 5 घंटे 48 मिनट लगा। 5 घंटे 48 मिनट लगा है जनाब, 5 घंटे 48 मिनट। अब हम बोलेंगे यार 5 घंटे 48 मिनट को हम कैसे लिखें, तो कोई बात नहीं, ये ऑलरेडी घंटा में है, इसको मिनट में बदलना है, ठीक है, इसको घंटे को मिनट, मिनट को घंटे में बदलना है, यानी इसको 60 से भाग कर दो, तो 60 से भाग करोगे तो 12 से 4 बार में, 12 से 5 बार में, ठीक है, तो 5 सही चार बटे पांच, पांच सही चार बटे पांच, यानी हम इसको बोलेंगे पचा पच्चीस चार उनतीस बटे पांच, तो क्या लिखोगे उनतीस बटे पांच। यहां पर ये इसको काटेगा, ये इसको काटेगा 4 बार में, और डिस्टेंस आपका कितना आ जाएगा, 16 किलोमीटर, करेक्ट आंसर। बहुत बच्चे तब से कमेंट <coughs> एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहां पर जो है सही कह रहे थे बच्चे, 5 से ये 5 बार में कटेगा और 5 इंटू चार कितना हो जाएगा, 20 हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। Option number C for Kattappa is the correct answer. बहुत शानदार Ravi Kumar ji, Shalu Mishra, CGL aspirant, Kiran Kumari, Sneha Rahat, target excise inspector, बहुत शानदार बच्चे। टारगेट एक्साइज इंस्पेक्टर ये लड़का बड़ा ऊपर जाएगा, मैं जानता हूँ, सारी क्लासेस में ये लाइव रहते हैं, मन लगाकर पढ़ाई भी करते हैं, ठीक है, cgl एस्पिरेंट भी हो गए इसी तरीके से, सारी क्लासेस में लाइव देखता हूँ। आ जाइए, अब यहां पर सेम सवाल कहा गया, देखो यहां पर कहा गया कि जब एक पर्सन जो है अपने रफ्तार को 6 किलोमीटर प्रति घंटा से कम करता है तो वो किसी दूरी को 20 मिनट लेट पहुंचता है, लेकिन यदि वो अपने रफ्तार को जो है 2 किलोमीटर प्रति घंटा कम करता है तो वो 5 मिनट लेट पहुंचता है, ठीक है। तो बताया गया है एक्चुअल स्पीड क्या होगी। अब ये वाला जो मेरा क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो बड़ा इंपॉर्टेंट कैटेगरी वाला क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। दो केसेस आपको प्यारे प्यारे ब्यूटीफुल दिए जाते हैं, आपको ये कहा जाता है कि यदि आप अपने रफ्तार में इतने की कमी करते हैं तो आप इतना मिनट लेट पहुंचते हैं, यदि आप अपने रफ्तार में जो है इतने बढ़ा देते हैं तो आप इतना जल्दी पहुंच जाते हैं। उस केस में आपसे हमेशा डिस्टेंस पूछा जाता है। फैजान खान कह रहे हैं चैंपियंस 2.0 का क्लास क्यों नहीं हो रहा है? अरे भैया हो रहा है यार, ऐसे कैसे कह रहे हो कि चैंपियंस 2.0 का क्लास नहीं हो रहा है? देखो एक बार जाके पढ़ते तो सही कम से कम, ठीक है। इंक्वायरी नंबर पर बात कर लो, काफी दिनों के बाद जागे हो, पता नहीं चल रहा है, एक बार जाके एप्लीकेशन पे देखो क्लास लगी है नहीं लगी है, ठीक है। आ जाओ। तो यहां पर देखो बोला गया यहां पर कि एक व्यक्ति जब अपने रफ्तार को 6 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कम करता है तो वो 20 मिनट लेट पहुंचता है, और 5 की रफ्तार से कम करता है तो यहां पर जो है वो सॉरी 2 की रफ्तार से कम करता है 5 मिनट लेट पहुंचता है। असल में आपको एक फॉर्मूला आज के बाद याद रखना है, और फॉर्मूला क्या याद रखना है, अभी आपने पढ़ा था कि डिस्टेंस बराबर S one into S two, ठीक है, और यहाँ पर क्या हो जाएगा S one minus S two, और बोलेंगे सर इंटू हमारा हो जाएगा डिफरेंस ऑफ टाइम, या फिर आप यहाँ टाइम लिख सकते हैं।
टाइम ना लिखकर आप यहाँ डिफरेंस ऑफ टाइम लिख लीजिए। बोल दीजिएगा कि सर ये फॉर्मूला कहाँ से आया, तो देखो हिमालय पे कई साल के तपस्या के बाद ये फॉर्मूला आया है। समझ रहे हो बात को? <laughs> कई साल के तपस्या के बाद आया है, कई साल के तपस्या के बाद नहीं आया है, वो लाइब्रेरी में कई रातों को जो है ना, कई रातें मेहनत करने के बाद ये आई है। तो आप यहाँ कह सकते हो कि सर देखिए जब भी ऐसा वाला केस हमारा बनेगा जहां पर यह कहा जाएगा कि इतने रफ्तार बढ़ाने से इतना मिनट लेट या इतना रफ्तार कम करने से इतना मिनट लेट या जो भी है, तो उस केस में हम हमेशा इस फॉर्मूले को ध्यान रखेंगे कि डिस्टेंस बराबर S one into S two divided by S one minus N two into difference of time. बोलोगे सर बता तो दिए फॉर्मूला, लेकिन इसको अप्लाई कैसे करें? ठीक है, वही बात हो गई यहाँ पर कि सामान तो है यहाँ पर ऑमलेट बनाने के लिए, लेकिन ऑमलेट बनेगी तो बनेगी कैसे? तो आ जाओ, कहा गया जब कोई व्यक्ति अपने रफ्तार को कितने से कम करता है, छह से, यानी मान लीजिए यहाँ पर उसकी रफ्तार पहले एस थी तो अब उसकी रफ्तार कितनी हो जाएगी, एस माइनस छह, इन दोनों का अंतर कितना हो जाएगा, छह। तो वो जनाब 20 मिनट लेट पहुंचते हैं, यानी टाइम का अंतर कितना आ गया तो 20 मिनट, 20 को यहाँ घंटे में बदल दो, बीस बटे साठ बराबर हो जाएगा। जब वही व्यक्ति अपने रफ्तार को 2 किलोमीटर कम करे, यानी यदि उसकी रफ्तार s की थी तो अब वो किस रफ्तार से जाएगा, तो बोलोगे सर अब वो s minus two के रफ्तार से जाएगा, और यहाँ डिफरेंस ऑफ स्पीड कितना हो जाएगा तो 2 हो जाएगा। ठीक है, और कितना मिनट लेट पहुंचेगा, 5 मिनट, तो यहां बोलेंगे फाइव अपॉन सिक्सटी। और असल में ये किसके बराबर है, तो ये डिस्टेंस के बराबर है, क्योंकि यहां पर एग्जामिनर दो केसेस देता है सॉल्व करने को। ठीक है, यहां पर मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था, S one S two S one minus S two del T. तो ये हमारा एस वन, ये हमारा एस टू और ये दोनों का डिफरेंस और ये टाइम का डिफरेंस, एस वन एस टू दोनों का डिफरेंस, टाइम का डिफरेंस। बस हमें इन दोनों को जो है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर जो है आप आराम से सॉल्व करना है और आपको काट कूट के बराबर एस से आपने एस को काट दिया, ठीक है, 60 से आपने 60 को यहाँ पर काट दिया, यहाँ पर 2 से आपने इसको कितनी बार में काट दिया, 3 बार में काट दिया, ठीक है, 5 से आपने इसको कितनी बार में काट दिया, 4 बार में, और यहाँ पर जो है बस थोड़ा सा आप इसको रीअरेंज कर दीजिए। आप 4 से काटेंगे तो बोलेंगे सर ये हमारा फोर एस हो जाएगा और ये हमारा माइनस ट्वेंटी फोर होगा। ये 3 जब उधर जाएगा गुना करेगा तो बोलेंगे सर तीन एस माइनस कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। चार एस में से तीन एस को घटा देंगे तो एस आ जाएगा और 24 में से 6 घटा देंगे तो 18 आ जाएगा, यानी रफ्तार हमारी कितनी आ जाएगी, 18। लेकिन ऐसे सवालों में हमसे रफ्तार नहीं पूछता है। ऐसे सवालों में यहाँ पर देखो, एक तो रफ्तार पूछ लिया तो बहुत अच्छी बात है, रफ्तार बता दिया 18 किलोमीटर पर आवर। अगर यही सवाल में डिस्टेंस आपसे पूछ लेता ना, तो ये 18 का मान आपको पूरे इस इक्वेशन में रखना था और वहां से आपको डिस्टेंस निकालना था, या यही 18 का मान आपको दूसरे वाले इक्वेशन में रखना था और वहां से आपको जो है वो डिस्टेंस निकालना था। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखेंगे। एक स्पीड पूछ लिया तो बहुत शानदार स्पीड निकाल दिया, लेकिन अगर डिस्टेंस पूछ लेता तो उसी एस की वैल्यू को किस में रखते हैं और उसी एस की वैल्यू को उसी इक्वेशन में रखते हैं और 18 भी निकालते हैं। इसी बात पे एक और क्वेश्चन आपके लिए, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर जो है 23 नहीं है, ये जो है थोड़ा सा शीट से हमारा है क्वेश्चन, ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपको इस सवाल को सॉल्व करना है। यहाँ बोला गया है देखो एक ट्रेन जो है एक सर्टेन डिस्टेंस को सर्टेन रफ्तार से तय करती है। अगर हम उसके स्पीड को 6 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा देते हैं तो वो जो है 6 घंटा कम लेती है, लेकिन अगर हम स्पीड को जो है 6 घंटा कम कर देते हैं तो वो 10 घंटे ज़्यादा लेती है। बताओ यहाँ पर डिस्टेंस अब पूछा गया है। जैसे मैंने कि आपसे क्या बोला था, find the distance covered by the train. अब देखो सवाल में दोनों चीज़ें पूछी जाती हैं, एक तो आपसे ये पूछा जाता है कि रफ्तार कितनी है और दूसरा आपसे ये पूछा जाता है दूरी कितनी है। चाल और दूरी का दो है बड़ा परस्पर मेल आपस में रहता है, कभी चाल पूछा जाएगा तो कभी दूरी पूछा जाएगा, और यहाँ कहीं भी किलोमीटर प्रति घंटा नहीं रहेगा, ठीक है, क्योंकि दूरी है तो किस में होगा, किलोमीटर में होगा। बताइए जरा आंसर एक बार कमेंट बॉक्स में देखते हैं। ऑल ओवर इंडिया आपकी क्लास कभी नहीं मिलेगी सर जी गुरुजी। अच्छा चलिए बहुत अच्छी बात है यार, फ्रॉम मणिपुर। देखो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हर जगह क्लासेस चल रही हैं, अपने अपने स्थान पे चल रही हैं, बच्चों को जिनका पसंद आता है, जिनका समझ में आता है वो उनका देखते हैं, ठीक है। बस मेरी कोशिश यही होती है यहाँ पर कि हम आपके पढ़ाई में कितना ज़्यादा हम आपको सहयोग दे सकें, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है। अभी सिंह हजार प्लस लाइक तो अब कर ही दो मेरे भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। चलो आंसर बताओ sir. Can you say in English, Yashwant Sharma. देखो यार बड़ा कम्युनिकेट करने की कोशिश होती है, बट दिक्कत यही बात की है ना कि अपन पहले सरकारी स्कूल वाले तो अपन को इंग्लिश आती नहीं है, ठीक है। <laughs> अरे ऐसा नहीं है, इंग्लिश आती है और बहुत अच्छी आती है, बट बात यहाँ पर वो नहीं है। बात यहाँ पर यह है ना कि बाकी बच्चे उससे जो है वो अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, बोलते हैं मास्टर ढेर अंग्रेज बन रहा है, अंग्रेजी बतिया रहा है, बताओ शायद हिंदी बोलना नहीं आ रहा है। फिर यहाँ पर डिबेट चलना शुरू होता है, हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा, वही वाली बात हो जाती है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत कोऑपरेट कर लेंगे आप लोग, बाकी मैं थोड़े बहुत टर्म्स को इंग्लिश में यूज़ कर लिया करूंगा, क्योंकि मुझे भी पता है ऑल ओवर साउथ इंडिया के स्टूडेंट्स जो है वो देख रहे होते हैं, आंध्रा हो गए, केरला हो गए, कर्नाटका हो गए, तमिलनाडु हो गए, तो इन्हें थोड़ी सी काफ़ी दिक्कत आती है। बट कोई बात नहीं मेरे भाई, मैं आप लोगों के भी साथ हूँ, जहाँ पर प्रॉब्लम आएगी बता देंगे। सवाल में हमसे कहा गया सेम तरीके से, तो हमने कहा देखो डिस्टेंस बराबर, ठीक है, स्पीड की बात करते हैं, स्पीड कितनी है ट्रेन की, तो यदि उसके स्पीड को 6 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दें, यानी पुरानी स्पीड अगर एस थी तो नई वाली स्पीड एस प्लस सिक्स हो जाएगी, इन दोनों का डिफरेंस कितने का है, 6 का है। उसके बाद समय में कहा गया है कि 6 घंटे ज़्यादा लगेंगे, तो यहाँ पर हम 6 लगेंगे बराबर। फिर हमसे कहा गया यहाँ पर कि यदि डिस्टेंस को जो है, यदि हम स्पीड को 6 किलोमीटर कम कर दें, यानी पुरानी स्पीड अगर एस थी तो नई वाली स्पीड कितनी हो जाएगी, एस माइनस सिक्स, इन दोनों का डिफरेंस कितने का, 6 का। तो हमें यहाँ पर समय के बारे में बात किया गया है, तो समय के बारे में हमें बताइए 10 घंटा ज़्यादा लगेगा, यानी इंटू क्या कर देंगे, 10 कर देंगे। बस सवाल सॉल्व हो गया। हमने एस से एस को काटा, हमने 6 से 6 को काटा, ठीक है, हमने दो से तीन बार में काटा और दो से हमने इसको पांच बार में काटा, तीन से गुना करो तो बोलेंगे तीन एस प्लस हमारा हो जाएगा अट्ठारह, यहाँ पर बोल रहे हैं पांच से गुना करो तो पांच एस हो जाएगा हमारा यहाँ पर, ठीक है, और माइनस कितना हो जाएगा तीस के। तो हमने कहा देखो पांच एस में से तीस एस चला गया तो दो एस आ जाएगा और तीस हमारा अट्ठारह कितना हो जाएगा अड़तालीस, तो टू एस का मान अगर अड़तालीस है तो एस का मान कितना आ जाएगा चौबीस। जनाब एस का मान चौबीस आ रहा है, क्या आपको एस का मान निकालना था? नहीं, आपको एस का मान नहीं निकालना था, आपको क्या निकालना था? डिस्टेंस। तो डिस्टेंस का जो मान आ गया वो कितना आ गया, तो बोलेंगे सर देखो यहाँ पर एस के जगह पर 24 रखो, फिर 24 और 6 कितना रखो यहाँ पर 30 रखो, फिर बट्टे में यहाँ पर जो है यहाँ 6 रखो और इंटू कितना कर दो 6, 6 से 6 खत्म, 24 इंटू तीन हमारा 720 किलोमीटर आ गया और ये हमारा करेक्ट आंसर है, option number B for Baahubali is the correct answer. ठीक है, चलिए आ जाइए <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पूछा गया एवरेज स्पीड के ऊपर। अब देखिए एवरेज स्पीड के भी कुछ क्वेश्चंस हमने आपके शीट में डाले हैं अभी आज की क्लास में, ताकि आप एवरेज स्पीड के भी जो कंसेप्ट है ना आप उनको भी पढ़ सकें और आप इनके सवालों को भी ला सकें। और थोड़ा बहुत हम आपको कुछ एवरेज स्पीड में नया बताने की कोशिश करेंगे, टाइम एंड वर्क के कंसेप्ट को हम आपको समझाएंगे ताकि उन कंसेप्टों के माध्यम से आप सवाल जल्दी बना पाएं। जैसे मानिए यहाँ पर कहा गया कि एक व्यक्ति कमला नगर से मुखर्जी नगर जाता है 12 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, और फिर कमला नगर से राजीव चौक जाता है कितने से, 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। एवरेज स्पीड क्या होगा? और मैं बता रहा हूं यहाँ पर बहुत सारे बच्चे गलती करने वाले हैं, बहुत सारे बच्चे गलती करने वाले इस सवाल में। देखो एकदम फॉर्मूला वही लगाना है। कौन सा फॉर्मूला लगाना है? बोलोगे sir two x y upon x plus y, ठीक है, और two x y upon x plus y का फॉर्मूला लगाएंगे तो कितना आएगा, दो इंटू बारह इंटू पंद्रह बटे सत्ताईस। फिर यहाँ सॉल्व करेंगे, फिर option number A B C में से कोई टिक करेंगे और वहीं कटेगा आपका ढाई नंबर, क्योंकि भैया यहाँ इसका आंसर जो होगा वो होगा डेटा इनएडिक्वेट। क्यों डेटा इनएडिक्वेट होगा? हमें बस रटना आता है, समझना नहीं आता, ठीक है, और यहीं पर हमारी गलती हो जाती है। जो इंसान रटने में बिलीव करता है ना, जो कंसेप्ट को नहीं पकड़ता है, कंसेप्ट भी उसको उठा उठा के पटकती है। इस बात का ध्यान रखिए। कभी भी जब आप सवालों को पढ़ते हैं ना तो आप कंसेप्ट बनाकर पढ़ा करिए। इससे क्या होगा कि आप भारत में कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे तो आपका कभी भी जो है वो सिलेक्शन रुकेगा नहीं, ठीक है। सवाल में जरा आप देखिए तो आपसे कहा गया कि एक व्यक्ति कमला से मुखर्जी नगर जा रहा है। मान लीजिए ये कमला मार्केट है और ये मुखर्जी नगर मार्केट है। हम कमला मार्केट से मुखर्जी नगर मार्केट जा रहे हैं और कितने की रफ्तार से जा रहे हैं, बारह की रफ्तार से। फिर उसके बाद हम कमला मार्केट से जो है मान लीजिए राजीव चौक जा रहे हैं और राजीव चौक कितने की रफ्तार से जा रहे हैं, तो मान लीजिए पंद्रह की रफ्तार से। हमसे कहा गया औसत चाल बताओ। देखो जब तक हमें यहाँ दूरी के बारे में कोई भी संबंध नहीं दिया गया होगा ना, तो उस केस में हम क्या करेंगे, हमें पता ही नहीं लगा पाएंगे। अब आपको यहाँ पता ही नहीं है कि कमला से यहाँ पर जो है मुखर्जी नगर या कमला से राजीव चौक की दूरी क्या है। या तो दूरी समान बोला होता या रेशियो में बोला होता या कुछ भी बोला होता, लेकिन कुछ भी नहीं बोला है। जब दूरी के बारे में चर्चा है ही नहीं तो सिर्फ गति गति से यहाँ पर आप स्पीड नहीं निकाल पाएंगे। तो इसका डेटा कितना होगा, इसका आंसर होगा डेटा इनएडिक्वेट। ठीक है, चलिए अगर यही सवाल ऐसा होता कि यहाँ पर मान लीजिए कि आपका प्यारा घर है, ठीक है, और यहाँ मान लीजिए वो स्कूल है जहाँ पर वो भी पढ़ा करती थी और आप भी पढ़ा करते थे, ठीक है, तो यहाँ ऐसे बोला जाता कि यदि मान लीजिए कि आप सुबह स्कूल जो है वो यहाँ पर पंद्रह की रफ्तार से जा रहे हैं और वहाँ से जब आप आ रहे हैं तो आप यहाँ पर जो है वो पच्चीस के रफ्तार से आ रहे हैं, और तब आपसे बोला जाता कि बताइए, ठीक है, क्योंकि सुबह तो जाना अकेले था लेकिन उधर से साथ में आना था, इसी वजह से वहाँ पर रफ्तार कम थी। तो आपसे यहाँ पर अगर आपका एवरेज स्पीड पूछा जाता ना तो आप बताते कि सर एवरेज स्पीड क्या है। अब एवरेज स्पीड निकालने के एक तरीके नहीं कई सारे तरीके होते हैं, और एवरेज स्पीड पे एक तरह का नहीं कई सारे तरीकों का सवाल हमारा बनता है। ठीक है, सबसे पहला सवाल ये बनता है कि जब उनके बीच की दूरी समान हो। दूसरा सवाल ये बनता है जब उनके बीच का जो डिस्टेंस टाइम है वो समान हो। तो हमसे यहाँ पर कहा गया है, यहाँ पर गौर से देखो, हमसे कहा गया इनके बीच का जो दूरी है वो क्या है, समान है। अब जब दूरी समान है ना तो दो तरीके होते हैं इस सवाल को सॉल्व करने के। पहला तरीका तो आप इसका आंसर रट लो, कब, जब हम x के रफ्तार से जाएंगे और y के रफ्तार से आएंगे तो हमारा जो यहाँ पर एवरेज स्पीड आएगा वो एवरेज स्पीड किसके बराबर होगा, तो वो एवरेज स्पीड बराबर होगा हमारा two x y upon x plus y के। ये बच्चे बच्चे को याद है। तो यहाँ दो रख दो, x के जगह पर कितना रख दो पंद्रह, y के जगह पे कितना रख दो पच्चीस रख दो, और यहाँ बोलेंगे पच्चीस और पंद्रह कितना हो जाएगा चालीस। दो से हमने काटा कितनी बार में, बीस बार में, ठीक है, पाँच से कटेगा तीन बार में और पाँच से कटेगा चार बार में, तो बोलेंगे सर इसका आंसर कितना होगा पचहत्तर बटे चार। कितना आंसर हो जाएगा पचहत्तर बटे चार। एक तो मेरे भाई ये तरीका हो गया औसत चाल निकालने का, और दूसरा तरीका हमारे पास क्या हो गया, तो हम बोलेंगे सर दूसरा तरीका एवरेज स्पीड निकालने का वो हमारे पास ये हो गया, ठीक है, कि हम एलसीएम मेथड से करेंगे, हम यहाँ पर टाइम एंड वर्क का मेथड लगाएंगे। कब, जब हमारा यहाँ पर जो है ये कांस्टेंट दिया गया होगा दूरी, यानी जाने की रफ्तार कितने की है पंद्रह, आने की रफ्तार कितने की है पच्चीस, तो हम यहाँ पर एक ऐसी संख्या को एलसीएम लेंगे जो दोनों का मल्टीपल होगा, यानी पचहत्तर। ये पचहत्तर जो आएगा ये किलोमीटर में होगा, यानी ये दूरी होगी। ये क्या होगा मेरे भाई, तो ये दूरी होगी, ठीक है। तो अगर हम पंद्रह के रफ्तार से जाते हैं और पचहत्तर किलोमीटर तय करते हैं तो समय कितना लगेगा, पाँच घंटा। अगर हम पच्चीस के रफ्तार से जाते हैं पचहत्तर किलोमीटर चलते हैं तो समय कितना लगेगा, तीन घंटा। तो हमें यहाँ पर कहा गया है कि जो हमारी औसत चाल होगी वो कितने बराबर, तो एवरेज स्पीड बराबर होता है total distance upon total time. Total distance कितना था, तो पचहत्तर किलोमीटर गए थे, पचहत्तर किलोमीटर आए थे, यानी पचहत्तर का दोगुना डेढ़ सौ। और टोटल टाइम कितना लगा, तो पाँच प्लस तीन आठ लगा, ठीक है। आप इसको यहाँ पर जब काटेंगे तो बोलेंगे दो से पचहत्तर बार में और दो से चार बार में, आंसर तब भी पचहत्तर बटे चार आएगा, और आंसर यहाँ भी पचहत्तर बटे चार आया है। अब आप बोलोगे कि सर आपने यहाँ पर ये मेथड बताया, फिर उसके बाद आपने ये मेथड बताया, क्यों?
जब ये सवाल इससे हो गया तो। तो याद रखना हमेशा मैं कभी भी ऐसे तरीके नहीं बताता जिससे आपका एक सवाल तो बन जाए लेकिन दूसरा ना बने, क्योंकि वहां पर जब दूसरा नहीं बनेगा ना तो आपके मन में मेरे लिए कभी भी शुभ विचार नहीं आएंगे, अशुभ ही आएंगे। बोलोगे पागल बना दिया मास्टर। हम जानते हैं बच्चे ऐसे बोलते भी हैं, मेरे लिए नहीं सबके लिए बात लागू होती है। इसीलिए मैं ये चाहता हूं कि आप हमसे हमेशा कंसेप्ट सीखिए और ऐसा कंसेप्ट या ऐसा मेथड जो आप हर जगह पर लगा सकें। क्यों? क्योंकि ये सवाल यहां तक तो आसान होता है, लेकिन जब वही सवाल ऐसा बन के आ जाता है ना तो वहां पर आपका ये वाला मेथड फेल हो जाता है। फिर ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं रहता, फिर ऐसा कोई यहाँ पर जो है, ठीक है, काम नहीं करता है, फिर वहां दिक्कत होती है। जैसे सवाल में यहाँ बोला है कि एक हेलीकॉप्टर जो है ना वो एक स्क्वायर फील्ड को, एक हेलीकॉप्टर ऐसे स्क्वायर फील्ड के चारों चक्कर लगा रहा है। यहां से लगाया 200 की रफ्तार से 200 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। यहां से जो लगाया है वो कितना लगाया है, 300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, यहां 400 की रफ्तार से और यहां 600 की रफ्तार से। डिस्टेंस मान लो नहीं दिया है, मैं रहता यहां पर अगर एग्जामिनर ना तो मैं डिस्टेंस को पता है क्या देता, मैं बोलता कि डिस्टेंस यहां पर 24.6712 किलोमीटर है, ठीक है, ये हमारा डिस्टेंस हो गया इतने किलोमीटर का। तो हमसे पूछा जाता है एवरेज स्पीड बताओ। अब ऐसे हालात में सोचो जिस बालक को यहाँ पर फॉर्मूले के आधार पर वो जिंदा रहा, ठीक है, उसका क्या हुआ, तो बढ़िया पिटाई होगा जाके इस पेपर में, ठीक है, क्योंकि फॉर्मूला तो दो केस वाले में लागू कर लेते हैं, लेकिन जब हमारा तीन केस आ जाए, चार केस आ जाए, तो वहां फॉर्मूला फेल। जैसे कल के दिन बोला जाए कि मानिए आप एक हेक्सागन के आकार पे बैठे हुए हैं, आप भी बैठे हैं यहाँ पर और आपके साथ साथ आपके यहाँ पर पांच मित्र बैठे हुए हैं। ये जो हेक्सागन है रेगुलर है, हर जगह जो डिस्टेंस है वो बराबर है। यहाँ से यहाँ एक व्यक्ति भागा दस के रफ्तार से, यहाँ से यहाँ बीस के रफ्तार से, ये तीस के रफ्तार से, चालीस के रफ्तार से, पचास के रफ्तार से, साठ के रफ्तार से, बताओ औसत चाल क्या होगी। अब ऐसे सभी हालातों में, ऐसे सभी केसेस में जब भी आपका डिस्टेंस बराबर होता है ना, आप मेरा टाइम एंड वर्क वाला मेथड लगाइए, उससे आपका एवरेज स्पीड बहुत जल्द आ जाएगा और सटीक आएगा। आप बोलेंगे सर ये देखो, और टाइम ये वाला जो मेरा मेथड है उसमें आपको खुद से डिस्टेंस मानना है, आपको दिए गए डिस्टेंस से कोई फर्क नहीं पड़ता है, भाड़ में जाइए डिस्टेंस कोई फर्क नहीं पड़ता है, हमें बस अपने दिए गए रफ्तार से मतलब है। पहली वाली रफ्तार कितने की 200, दूसरी वाली रफ्तार कितने की 300, तीसरी वाली रफ्तार 400, चौथी वाली रफ्तार 600। ये हमने क्या लिया है, तो हमने यहाँ पर स्पीड लिया है। हम क्या लेंगे इनका, तो एलसीएम लेंगे, ठीक है। यहाँ पर इन सब का एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा 1200, ठीक है। 1200 ऐसी संख्या है जो सबसे क्या होगी, कट जानी। ये 1200 क्या है, तो ये हमारा डिस्टेंस है, ठीक है। अब आपको भी पता है कि स्पीड को जो है यहाँ पर देखो, ठीक है, अगर हमें टाइम निकालना है तो टाइम निकालना है तो डिस्टेंस को स्पीड से भाग करना पड़ेगा। 1200 किलोमीटर को 200 से भाग करो 6 घंटे, ठीक है। यहाँ पर 1200 को 3 से भाग करो 4, 1200 को 4 से करो 3, यहाँ पर इतना, यानी ये हमारा क्या आ गया, तो टाइम आ गया। क्या आ गया मेरे भाई, तो टाइम।
आपको चाहिए औसत चाल, आपको चाहिए औसत चाल, समझ में आ गया। एवरेज स्पीड बराबर होता है total distance upon total time, समझ में आ गया। टोटल डिस्टेंस का मतलब क्या हो गया, अगर वो स्क्वायर का हम एक साइड 1200 मान रहे हैं तो उस स्क्वायर के टोटल कितने साइड थे, एक दो तीन चार, यानी चार साइड। तो टोटल डिस्टेंस की बात करें तो एक तरफ की दूरी 1200, तो टोटल डिस्टेंस 1200 इंटू चार, ठीक है। फिर उसके बाद टोटल टाइम की बात करें तो छः चार दस तीन तेरह दो पंद्रह, यानी यहाँ कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। पंद्रह से काटेंगे तो अस्सी बार में, और अस्सी इंटू चार हमारा एकदम सटीक आ गया तीन सौ बीस किलोमीटर, ठीक है। D for Devsena is the correct answer, ठीक है। तो हमें सही तरीका जानना है, सही तरीका जानेंगे तो क्या होगा, वो टफ नहीं लगेगा, वो हमारे लिए आसान बन जाएगा, वो कैलकुलेटिव भी नहीं लगेगा, वो हमारे लिए आसान बन जाएगा, ठीक है। फिर चाहे वो हम प्री का पेपर दे रहे हैं या मेंस का, हम सवालों को जल्दी बना पाएंगे, ठीक है। अब कुछ ऐसे सवाल यहाँ पर होते हैं, जरा गौर से देखिए, जहां पर आपका जो है ना डिस्टेंस भी अलग है और टाइम भी अलग है, मतलब मैंने मिक्स क्वेश्चन दे दिया, ठीक है। यहां पर मैंने आपको मिक्स क्वेश्चन दे दिया और मैंने कहा कि ऐसे वाले सवाल में आप एवरेज बताओ। क्यों मैंने ये सवाल दिया है, क्योंकि ये सवाल आपका cgl 2020 और 2021 में इसी पैटर्न पर सवाल पूछा गया है, तो पक्का पता है कि chsl में भी पूछा ही जाएगा। अब यहाँ पर जब ये सवाल पूछा गया तो हमें इसका बड़ा प्यार से ब्यूटीफुल तरीके से आंसर देना है। मजा आ गया सर, बहुत शानदार है, ठीक है। आ जाइए, सवाल में कहा गया कि देखो एक कार है जो 300 किलोमीटर चलती है पहले पाली में, कितने की रफ्तार से, 80 की रफ्तार से। फिर वो अगले 400 किलोमीटर चलती है कितने की रफ्तार से, 60 की रफ्तार से। फिर वो 78 किलोमीटर चलती है 72 की रफ्तार से। तो औसत चाल जो है वो कार की क्या होगी? हमने कहा यार ठीक है, टी शर्ट बहुत बदल रहे हैं आजकल, मतलब क्या चाहते हो बच्चे बताओ, नहीं पहने टी शर्ट है, कपड़े पे नजर रहता है हमारे, बताओ कपड़े पे ही नजर रखोगे। <laughs> आए गरीब आदमी है, थोड़ा बहुत पहन लेते हैं, बताओ क्या करें। अगर मानो एक बात सी बताते हैं, चलो एक छोटा सा एक एग्जांपल देखो, पता है क्या है, आप लोग एक छोटी सी बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। देखो मेरी इच्छाएं और आपकी इच्छाएं में कोई जमीन आसमान का फर्क नहीं है, समझे। यहाँ पर मेरे जितने भी दोस्त होंगे ना, भाई बहन होंगे, मैं एक छोटी सी बात बोलूंगा कि मेरी इच्छाओं में और आपकी इच्छाओं में कोई जमीन आसमान का फर्क नहीं है। जो इच्छाएं आपकी हैं वही इच्छाएं हमारी भी रही हैं, वही दौर से गुजरकर हम भी यहाँ आए हैं और ज़्यादा समय नहीं हुआ, एक डेढ़ साल हुए, ज़्यादा से ज़्यादा दो साल तक हो सकते हैं, कह सकते हो, ठीक है। तो जो सपना आपका भी रहता है ना तैयारी करने वक्त, जैसे अभी आपका है, अरे कमाएंगे तो एकदम बढ़िया वाला ब्रांडेड घड़ी पहनेंगे, बढ़िया वाला ब्रांडेड वैलेट रखेंगे, बढ़िया वाला शर्ट पहनेंगे, बढ़िया वाला टी शर्ट पहनेंगे, जूते बदलेंगे, ठीक है, जाएंगे एकदम मैडम के साथ तो टपरी पे चाय नहीं पियेंगे, कैफे कॉफी डे लेके जाएंगे, समझ रहे हो बात को। अभी मूवी का टिकट खोजने के लिए सबसे सस्ता वाला सिनेमा हॉल खोजते हो, तब सोचते हो कि एकदम ड्यूप्लेक्स में जाएं, पीवीआर में जाएं, ठीक है, और एकदम बढ़िया से पॉपकॉर्न जबरदस्ती का मंगाएं, चाहे घर पे अभी किसी भी तरीके से खा लो। तो सेम हर इंसान की कुछ बहुत इच्छाएं जो होती है ना, वो होती है कि इंसान कमाता क्यों है, मेहनत क्यों करता है, कि एक्स्ट्रा वैकेंट लाइफ को जीने के लिए।
जिसमें जो है ना खुद के लिए शायद सुख कम हो, दुनिया को दिखाने के लिए चीजें ज्यादा होती हैं। समझ रहे हो बात को यहाँ पे? और ये जो है ना असल में इच्छा जो है ये हमारे अंदर उत्पन्न हमारे आसपास के लोगों को देख के होती है, ठीक है। सौ में से एक आधा लोग ऐसे होंगे जो बड़ा सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग वाली बात रखते होंगे, लेकिन फिर भी रहना खाना ये इच्छा तो हर किसी के अंदर आती है, करे ना करे वो अलग बात है, बट ये जो इच्छा मैं कह रहा हूँ ना, जो एक फीलिंग है वो हर किसी के अंदर आती है। बड़े से बड़ा व्यक्ति भी क्यों नहीं होगा, उनके अंदर भी ये इच्छा आई होगी, गांधी जी के भी अंदर आई होगी, बट वो डिसीजन उनका था कि नहीं हम सिंपल लाइफ जिएंगे। सुभाष चंद्र बोस के अंदर भी आई होगी, लेकिन उनका डिसीजन था कि हम सिंपल रहेंगे, ठीक है। तो ये है ना, जब आप तैयारी कर रहे होते हैं तो असल में जैसे मानिए मुखर्जी नगर आइए आप, आप मुखर्जी नगर का परिवेश देखिए, माहौल देखिए, ठीक है। ये लड़की बोलेगी अरे यार तू तो शॉर्ट्स पहन के घूम रही है तो हम कैसे नहीं पहने, हम भी पहन के घूमेंगे। लड़का बोलता है अरे केटीएम लेके आया है, पूरा एकदम आसपास का लोग उसको देख रहा है, पक्का बड़ा होके केटीएम खरीदेंगे। कुछ नहीं सही तो देखो वो टीचर बीएमडब्ल्यू से आए थे, मर्सिडीज से आएंगे तो हम भी खरीदेंगे। अब ये परिवेश ही ऐसा होता है, अब इसमें क्या करोगे बताओ, पहले रोक ही नहीं सकते अपने आप को। तो इसीलिए ऐसा नहीं है यहाँ पर कि हमारी जो इच्छाएं हैं, हमारी जो फीलिंग है वो कुछ अलग है, हर किसी की होती है यार, ठीक है। कभी वक्त मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो कोई बात नहीं। और आप लोगों की तो सरकारी नौकरी लग जाने तो भाई साहब, फिर उसके बाद देखो आप लोग कितनी तबाही मचाने वाले हो, रुकने वाले आप लोग कहाँ हो, बिल्कुल भी नहीं रुकोगे, ठीक है। इतनी तबाही आप लोगों की होगी कि पूछो मत। अभी तो लड़कियां अपने माँ बाप का सुन भी लेती हैं, इसीलिए क्योंकि बेरोजगार है, चलो एक पल के लिए, ठीक है। लेकिन जिस दिन भाई साहब रोजगार हो गया ना, इंस्टाग्राम पे कौन कहाँ कोई पता नहीं, हमारी मर्जी रील्स बनाए, ठीक है, हमारी मर्जी जो करें। लड़के भी भाई साहब कितने बजे तक आए कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसी वाली कहानी हो जाएगी। कुछ महीने तो दो हमारे आज़ादी के लिए, इतना मेहनत संघर्ष करके आए हैं, बताओ, खुद से खाना बनाए हैं, खुद से जो है अपना कपड़ा धोए हैं। एक लड़के की जीवन है ना यार, बड़ी कष्टदायक होती है। मैं सच बताऊं ना, ऑनेस्टली बताऊं, यहाँ पर देखो लड़कियां भी हैं लड़के भी हैं, बुरा मत मानना, मेरे लिए आप सभी बराबर हो, बट मैंने जो एक लड़के की लाइफ जो देखी है ना, ठीक है, तो वो यार बड़ा कष्टदायक सा हो जाता है। पूछो कैसे, देखो जब तक हम बड़े होते हैं ना, मतलब छठी सातवीं के बाद जब होश संभालना शुरू करते हैं, उसके बाद क्या होता है, ये लेकर आ जाओ, वो लेकर आ जाओ, वो लेकर आ जाओ, तो थोड़ी थोड़ी घर की जिम्मेदारी आ जाती है। उसके बाद क्या होता है, हमें यहाँ पर दसवीं के बाद हम पूरे तरीके से तैयार हो जाते हैं तो बाहर भेज दिया जाता है, या तो बेटा जाके आईआईटी कर, नहीं तो कुछ कर, लेकिन हाँ करना तुझे ही है। तो चलो लड़का बाहर जाता है, अब बाहर जाएगा भाई साहब मेरे तो रूम भी उसको लेना है, ठीक है। अब रूम लिया तो इतने तो घर वाले पैसे तो देंगे नहीं कि तुम मेड लगा लो, तुम होटल में खा लो, मतलब खाना भी खुद बनाना है। तो एक लड़के का जो है ना वो सर्वगुण संपन्न होता है मेरे भाई, उसको रोटी बनाना भी आता है, उसको चावल बनाना भी आता है, उसको रोटी बेलना भी आता है, उसको झाड़ू लगाना भी आता है, कपड़े धोने भी आते हैं, सर्वगुण संपन्न वो शुरू से बन रहा होता है। अब जैसे उसकी भाई साहब नौकरी लगती है, जहां वो सोचता है कि अब जीवन जिए, उसके बाद घर वाले पीछे रिश्ता देखना शुरू कर देते हैं, ठीक है, और रिश्ता हुआ, फिर शादी हुई, फिर बच्चे हुए, फिर वहां मोहमाया में जीवन। तो जो है ना ये बीच वाला जो दौर रहता है ना, इसमें भाई अब एक बात बताओ, नौकरी लगने के बाद जो एक दो साल आप एकदम खुले रहते हो, जहां पर आपकी सगाई और शादी नहीं होती है, वैसे हालात में अब आप क्या करते हो? आप सोचते हो कि हाँ भाई जितनी जीनी है जी लो, पीछे का पास्ट हमें भी पता है क्या रहा, आगे का फ्यूचर वो मैडम की हमारे हाथ में है, वो कैसे हमको रहने देंगी, तो जो हमारा एक दो साल बचा हुआ है इसी में जी लेते हैं। समझ में आ रहा है बात? ठीक है, तो इस मैटर में मैं कहूंगा लड़कों का संघर्ष थोड़ा ज्यादा है, और कोई बात नहीं है, बेचारों को सब करना पड़ता है, क्या करोगे। शादी के बाद भी अगर मैडम थोड़ी सी जो है स्ट्रिक्ट मिल गई तो क्या पता तब भी कपड़े धोने पड़ जाए, तब भी खाना बनाना पड़ जाए, क्या करोगे बताओ। ठीक है, <laughs> जीवन का सत्य वचन है ये। आ जाओ सवाल देखो, तो यहां हमें बोला गया है एवरेज स्पीड पता करने को। हमने कहा यार एवरेज स्पीड बताते हैं। अब स्पीड हमें एवरेज वाली बतानी है, तो एवरेज स्पीड का मतलब क्या होता है? Total distance upon total time. ठीक है, टोटल डिस्टेंस अपॉन क्या हो जाएगा? टोटल टाइम हो जाएगा। अब आप बोलोगे वाह सर क्या बात है, कुछ भी तो नहीं था इस फॉर्मूले में, नहीं था तब भी तो आप भूल जाते हो, क्या करें हम बताओ, पढ़ा पढ़ा के थक गए। Total distance upon total time, ठीक है, बस भी करो सर, रुलाओगे क्या? अरे रुला कहाँ रहे हैं पगले, तुम्हारे दिल की फीलिंग बता रहे हैं। ठीक है, सोचे हम ही बयान कर दे, बताओ गलत बात बोले हैं तो बताओ कमेंट बॉक्स में कि हाँ हमने गलत कहा, ऐसा है ही नहीं। आ जाओ सवाल में देखो, तो यहां पर बात करते हैं कि एक कार दूरी तय कर रही है, तो कितने कितने की दूरी उसने तय की? तो यहां पर दूरी उसने तय की है पहली तो 300 किलोमीटर की, फिर उसके बाद उसने कितने की दूरी तय की है तो फिर 400 किलोमीटर की, फिर उसके बाद उसने कितने की दूरी तय की है तो मेरे भाई उसने फिर तय की है 78 किलोमीटर की। ये उसका क्या हो गया तो टोटल डिस्टेंस हो गया। अब बात करते हैं मेरे भाई यहाँ टाइम के बारे में, तो आपको भी पता है कि जो टाइम होता है वो क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड ही तो होता है। ठीक है, तो पहले आपने 300 किलोमीटर की दूरी को तय किया 80 की रफ्तार से, यानी आपको टाइम कितना लगेगा तो बोलोगे सर 300 बटे अस्सी लगेगा। टाइम का मतलब डिस्टेंस अपॉन स्पीड। फिर उसके बाद आपने 400 किलोमीटर की दूरी को तय किया कितने के रफ्तार से, तो बोलोगे सर 60 किलोमीटर की रफ्तार से, यानी इसको 60 से भाग करेंगे। फिर उसके बाद आपने यहाँ पर जो है 78 किलोमीटर की दूरी को तय किया कितने के रफ्तार से, तो 72 की रफ्तार से। बस यहाँ सवाल थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, बनाइए और आंसर लेकर आ जाइए। ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे। तो ऊपर आपका कितना आएगा 400, 300, 700, और यहाँ बोलोगे 778 आ जाएगा ऊपर आपका। यहाँ थोड़ा सा काटने की कोशिश करो, अगर आप यहाँ काटोगे तो बोलोगे सर देखो जीरो से हमारा जीरो खत्म, तीस बटे आठ यानी पंद्रह बटे चार आप यहाँ लिख सकते हो। जीरो से आपका जीरो यहाँ भी खत्म हो गया, और एक काम करो, नीचे सबका एलसीएम बहत्तर ले लो, वो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। या छत्तीस लोगे ना कोई फायदा है नहीं, ठीक है। नीचे सबका एलसीएम कितना ले लो, बहत्तर। अगर मानो बहत्तर ले लेते हो तो आठ का कितना गुना, नौ गुना, तो तीस का नौ गुना कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर दो सौ सत्तर। फिर उसके बाद यहाँ पर छः का बारह गुना, तो चालीस का बारह गुना कितना हो जाएगा, तो बारह चौके अड़तालीस यानी चार सौ अस्सी हो जाएगा, ठीक है। और बहत्तर का तो बहत्तर रहेगा, यानी ये कितना हो जाएगा, अठहत्तर हो जाएगा। अब आप इनको वापस से जोड़ दो तो बोलोगे सर देखो यहाँ पर ऊपर कितना है, तो सात सौ अठहत्तर है, ठीक है। ये नीचे वाला बहत्तर ऊपर चला जाएगा, गुना में हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ बट्टे में मेरे भाई कितना आने वाला है, तो यहाँ बोलेंगे सर देखो चार सौ अस्सी और दो सौ सत्तर, छः सौ अस्सी, छः सौ अस्सी, सात सौ पचास और सात सौ पचास और हमारा हो जाएगा सत्तर, आठ सौ अट्ठाईस। कितना हो जाएगा मेरे भाई यहाँ पर आठ सौ अट्ठाईस। आप जोड़ कर देख लीजिए एक बार, हो सकता है हमारे गुना भाग में गलती हो गई हो। छः सौ अस्सी और बीस, सात सौ पचास, सात सौ पचास, सात सौ अट्ठाईस, ठीक है, आठ सौ अट्ठाईस। कोई दिक्कत की बात नहीं। काटना जरा यहाँ पे चार से काटो, ठीक है। चार से काटोगे तो यहाँ पर जो है दो सौ सात आ जाएगा और चार से काटेंगे तो अट्ठारह आ जाएगा। दो सौ सात है तो मतलब नौ है इसके अंदर। अगर नौ है तो यहाँ पर नौ जो है कितनी बार में काटेगा, तो नौ दूनी अट्ठारह, नौ तिरके सत्ताईस और नौ से हमारा ये कट जाएगा, तो सात सौ अठहत्तर का दो गुना, ठीक है। आठ दूनी सोलह, सात दूनी चौदह, पंद्रह, यहाँ पर सात दूनी चौदह, पंद्रह, पंद्रह सौ छत्तीस बट्टे में कितना आ जाएगा, तेईस। हर ऑप्शन के बट्टे में तेईस है, लेकिन यहाँ पर यूनिट डिजिट छः है, तो यहाँ देखो पाँच इंटू तीन पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस, ये नहीं होगा। सात तिरके इक्कीस, ये भी नहीं होगा। सात तिरके इक्कीस और पाँच छब्बीस, option number C is the correct answer. बोलोगे सर कैसे पता कर लिए, यूनिट डिजिट से। यहाँ इक्याई का अंक कितना है, छः है, और अगर मैं यहाँ पर देखूँ ना तो पाँच को तीन के साथ गुना करूंगा पंद्रह, पंद्रह और पाँच कितना हो जाएगा बीस, यानी ये यूनिट डिजिट नहीं है तो ये नहीं होगा। सात इंटू तीन इक्कीस, इक्कीस और दो तेईस, यानी तीन आएगा, नहीं होगा। सात इंटू तीन इक्कीस, इक्कीस और पाँच छब्बीस, ऑप्शन नंबर सी फॉर कहो ना प्यार है इज द करेक्ट आंसर. एक कैलकुलेशन हमने जान के थोड़ा सा, तो सॉरी, एक क्वेश्चन हमने जान के थोड़ा सा कैलकुलेशन पर भी डाला था ताकि थोड़ा मजा आए आपको और थोड़ा आनंदित हुए आप कैलकुलेशन करके, ठीक है। पेपर के लिए हमको हर तरह का सवाल के लिए तैयार रहना है, कंसेप्चुअल हो या कैलकुलेटिव हो, रेडी रहेंगे मेरे भाई। आ जाइए क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या बोला गया, बोला गया देखो बिना स्टॉपेज के कोई गाड़ी चलती है ना तो चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है, लेकिन अगर वो रुक रुक के चले तो पैंतालीस की रफ्तार से चलती है। The bus stop for how many minute per hour, तो जो बस है ना वो एक मिनट जो है वो प्रति घंटे में कितने मिनट रुकती है। जैसे मानो यहाँ पर जब आप दिल्ली आएंगे या अपने अपने राज्य में होंगे, स्पेशली राजधानियों में, तो आपने देखा होगा, जैसे दिल्ली की मैं बात करूं तो डीटीसी की बसें हैं। मैंने अपना बहुत सफर किया, बहुत समय बिताया है डीटीसी की बसों में, और वाकई में अगर मेरे सामने ऑप्शन हो, मेरे पास समय ज़्यादा हो और मौसम सही हो ना, तो मैं मेट्रो के बजाय दिल्ली के डीटीसी बसों में घूमना पसंद करूंगा। इसलिए पसंद करूंगा क्योंकि शहर के जब आप बीच से निकलते हैं ना तो खूबसूरती देखने को मिलती है उस शहर की और आपको अच्छा लगता है। मेट्रो में तो कभी ज़मीन के नीचे कभी आसमान में, पता ही नहीं चलता भाई साहब, ठीक है, बस बैठे हैं आसपास के लोगों को देख रहे हैं, एकदम बोरियत सा फील होता है, ठीक है।
तो यहाँ पर यही बातें कहा गया है यहाँ पर कि देखो जब आप बिना रुके गाड़ी चला रहे हो तो चौवन की रफ्तार से चल रहे हो अगर आप अपने पर्सनल गाड़ी से जाओगे, लेकिन वहीं अगर आप डीटीसी के बस में बैठ गए ना जो रोक रोक के रोक रोक के रोक रोक के गाड़ी चलाएगी, तो वो 45 के रफ्तार से चलाएगी। यानी एक घंटे में, यहाँ बोला गया ना तो bus stop for how many minute, एक घंटे में कितने देर के लिए औसतन बस रुकती है। और आप मानेंगे तो ये सवाल आपके पेपर में बहुत बार पूछा गया है। कहां पर तो cgl हो, chsl हो, cpo हो, mts हो, हर पेपर में कई बार पूछा गया है। तो आपने कहा सर ठीक है कई बार पूछा गया तो इसका ट्रिक बता दीजिए हमको। तो हमने कहा देखो ट्रिक में क्या करना है, सीधा का सीधा टाइम निकालने के लिए क्या करना, इन दोनों का डिफरेंस ले लेना। दोनों का डिफरेंस कितने का, तो बोलोगे पैंतालीस और चौवन का डिफरेंस हमारा नौ आ जाएगा, और इस नौ को भाग कर देना बिना रुके हुए रफ्तार से, बिना हुआ का रफ्तार कितना है चौवन, तो इस नौ को भाग कर देना आप किसके साथ, चौवन के साथ, और आप क्या कर देना साठ से गुना कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। नौ और छः जो है वो चौवन को काट देंगे, जीरो बचने का मतलब यहाँ दस मिनट हो गया, और यहाँ पर औसतन हमारी जो गाड़ी रुक रही है वो हर घंटे में दस मिनट रुक रही है। Option number B is the correct answer. समझ में आ गया मेरी बात को यहाँ पर, ठीक है। कैसे हमने सॉल्व किया दोबारा से हम देखते हैं। इन दोनों का डिफरेंस ले लिया ऊपर में, उसको डिवाइड कर दिया ओरिजिनल चाल के साथ, ठीक है, और हमने 60 मिनट से गुना कर दिया तो पता चल गया कि एक एक घंटे में ये कितनी बार रुक रही है। बोलोगे सर आपने यहाँ पर ये कैसे ट्रिक व्रिक लेकर आ गए, तो देखो यहाँ पर वही बात हो गई, ठीक है, पप्पू पूजा कंसेप्ट, पप्पू पूजा कंसेप्ट वाला कंसेप्ट आप यहाँ लगाएंगे तो आपको जो है ये सवाल बन जाएगा, समझ में आ जाएगा। अब दूसरा जो है यहाँ पर एक फेवरेट क्वेश्चन और एग्जामिनर का जो आपके पेपर में कई बार पूछा गया है, ठीक है, और ये जो है एकदम फेवरेट कंसेप्ट है मुन्नी कंसेप्ट। क्वेश्चन में क्या बोला गया, दो ट्रेनें हैं ए और बी जो एक्स से और वाई से एक दूसरे की तरफ चलना शुरू करती हैं, एक दूसरे को पार करने के बाद पहले को चार घंटा अड़तालीस मिनट लगता है, दूसरे को तीन घंटा बीस मिनट लगता है अपने अपने गंतव्य स्थान पे पहुंचने पे। यदि ए का रफ्तार आपको दे दिया गया पैंतालीस का, तो बी का रफ्तार क्या होगा। Best class with best concept and best teacher on YouTube, Neha Dubey. धन्यवाद नेहा जी, बहुत प्यार से आपने जो कंसेप्ट लिखा बड़ा अच्छा लगा हमें, जो आपने कमेंट लिखा, धन्यवाद मेरे भाई, ठीक है। अब आ जाइए, अब एक प्यारा सा कंसेप्ट आप लोग सीखिए। प्यारा सा कंसेप्ट क्या है, तो हमसे यहाँ पर यह कहा गया कि देखो यहाँ पर एक बंदा है, ठीक है, और यहाँ पर एक दूसरा बंदा है, ठीक है। क्या होता है कि यहाँ पर आप ऐसे समझ लीजिए ये हमारे वापस से पप्पू जी हो गए, ठीक है, और इस बार पप्पू के साथ प्रिया नहीं है, इस बार पप्पू के साथ उनकी पूजा है, ठीक है। पप्पू मेरे भाई पूजा से मिलने गए और पूजा जो है यहाँ पर जो है पप्पू से मिलने आ रही हैं। दोबारा से समझिएगा, ठीक है, ये जो है यहाँ मिलने के लिए चल रहे हैं और ये यहाँ पर इनको मिलने के लिए चल रहे हैं, दोनों की आपस में यहाँ मीटिंग होती है, बातचीत होता है, ध्यान एक दूसरे को मोटिवेट करते हैं कि देखो पढ़ लो, नौकरी की बात है, नौकरी लगेगी तभी शादी होगी, नहीं तो कुछ नहीं होगा, घर वाले रिश्ता देखने को एकदम जो है पीछे पड़े हुए हैं, पढ़ोगे तभी तो घर पे आओगे रिश्ता मांगने। अब मोटिवेट होने के बाद जो है ये भाई साहब इनके घर की तरफ चल पड़ते हैं और ये इनके घर की तरफ चल पड़ती हैं। कहा जाता है कि यदि इनको इनके घर जाने पे यहाँ टी वन टाइम लगा और इनको यहाँ इनके घर जाने में टी टू टाइम लगा, तो टोटल तीन चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है, या तीन चीज़ों के जगह पे आप तीन फॉर्मूला बनकर निकलते हैं, आप उनको याद रख लीजिए। पहला तो यहाँ पर मेरे भाई speed of A divided by speed of B बराबर होता है किसके, ठीक है, तो बराबर होता है यहाँ पर T two upon T one के रूट अंडर के। तो बोलोगे सर ये क्या है, तो जब दो लोग मिलते हैं और उसके बाद वो एक दूसरे की तरफ चलना शुरू करते हैं तो उनके स्पीड का जो रेशियो है ना वो उल्टा होता है उनके टाइम के। फिर उसके बाद यहाँ बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है, तो दूसरा जो सवाल पूछा जाता है वो पूछा जाता है मीटिंग टाइम का, कि जब ये लोग मिले थे तो कितनी देर के बाद मिले थे। तो उस केस में बोलेंगे जो टाइम होता है वो बराबर होता है किसके, तो टाइम बराबर होता है T one into T two के, ठीक है। और जो तीसरा सवाल पूछा जाता है वो यहाँ पूछा जाता है कि इनके बीच की दूरी क्या होगी, तो जो डिस्टेंस होगा वो बराबर होगा speed of A into time of A plus speed of B into time of B. बड़ा प्यारा क्वेश्चन, यहाँ टाइम ऑफ ए कर लो, यहाँ टाइम ऑफ बी कर लो, तो ये हमसे जो है यहाँ पर टाइम ऑफ बी हो जाएगा, ठीक है, टाइम ऑफ, अगर यहाँ ए ऊपर है तो यहाँ बी आ जाएगा और यहाँ पर ए आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमसे क्वेश्चन हमारे पूछे जाते हैं, ठीक। अब जैसा कि यहाँ पर ये सवाल को अगर हम देखें यहाँ पर, तो क्वेश्चन में सेम तरीके से हमसे कहा गया है कि यहाँ x है, y है, सब कुछ है, ठीक है। यहाँ से x चलना शुरू हुआ, देखेंगे सवाल को थोड़ा सा छोटा करके, कहा गया कि देखो यहाँ से x चलना शुरू हुआ, यहाँ से y चलना शुरू हुआ, ठीक है, और उसके बाद ये दोनों वापस यहाँ मिले होंगे और मिलने के बाद फिर एक दूसरे की तरफ चलना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो एक दूसरे की तरफ चलना शुरू कर देंगे तो इसमें कोई नुकसान नहीं है, हमें इतना कुछ फोकस ही नहीं करना है, हमें हमारा फॉर्मूला याद रखना है, speed of A divided by speed of B बराबर होगा किसके, तो time of B divided by time of A का क्या हो जाएगा रूट। क्योंकि जब भी दो टाइम दिए गए हों और जब भी दो यहाँ रफ्तार दी गई हो तो इसी तरीके से निकालेंगे। सवाल में यहाँ पर कहा गया after passing each other they take इतना मिनट एंड इतना मिनट, ठीक है। अगर ए की रफ्तार हमें 45 दे रखी है तो देखो ए की रफ्तार कितनी है, 45 है। बी के रफ्तार के बारे में कोई चर्चा है नहीं, कोई भी चर्चा नहीं है, कोई भी चर्चा नहीं है। ए का जो टाइम है वो कितना दे रखा है, चार घंटा अड़तालीस मिनट। चार घंटा अड़तालीस मिनट को मिनट में कैसे लिखोगे, तो बोलोगे चार घंटे में 200 कितने मिनट होते हैं, 240, 240 और 48 कितना हो जाएगा, 248। कितना हो जाएगा टू, <clears throat> देखो 288, यानी टाइम ऑफ ए कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर मिनट। ए का समय कितना हो जाएगा? दो सौ अट्ठासी मिनट। चार घंटे में 240 मिनट और 48 मिनट और यानी ए का समय दो सौ अट्ठासी मिनट। अब बात करते हैं बी के समय को लेकर, तो छह इंटू तीन अट्ठारह दो दो, यानी यहाँ पर हो जाएगा इसको समय कितना लगेगा? 200 मिनट। ठीक है, हमारा क्या होगा, मिनट से मिनट कट जाएगा। अब इसको काट के देखते हैं, दो से काटेंगे तो 100 बार में कटेगा, दो से काटेंगे तो 144 बार में। लीजिए आपका सवाल सॉल्व हो गया। 45 के जगह पे आप 45 को रख दीजिए, बी के जगह पे आप बी रख दीजिए। 100 का रूट करने पे 10 आ जाएगा, 144 का रूट करने पे 12 आ जाएगा। काटिए, 5 से आप दो बार में काटेंगे, 5 से आपका 9 बार में कटेगा, 2 से आप 6 बार में काटेंगे, 9 इंटू छः आपका चौवन आ जाएगा। यानी यहाँ पर आप कह पाएंगे कि सर बी की जो रफ्तार है वो कितनी थी, तो चौवन किलोमीटर प्रति घंटा थी। ऑप्शन नंबर सी फॉर कहो ना प्यार है इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये बड़ा प्यारा टाइप हमारा बन जाता है जहां पर हमें इस बात का ध्यान रखना होता है, स्पीड का रेशियो टाइम के रेशियो का क्या होता है, उल्टा होता है। ठीक है, समझ में आ गया बात, यहाँ पे कोई दिक्कत की बात है। 90% बच्चे यहाँ पर गलती भी इस बात का कर देते हैं, वो ए के टाइम को ऊपर ले लेते हैं, बी के टाइम को नीचे ले लेते हैं और इस कारण उनका आंसर जो है वो कुछ और आ रहा होता है। तो ऐसी गलती ना करें। ठीक है, अगर ए की रफ्तार को ऊपर लेंगे तो ए का समय नीचे लेंगे, बी के रफ्तार को नीचे लेंगे तो बी का जो समय है उसको ऊपर लेंगे। तो आज के सेशन को जो है वो हम यहीं पर ख़त्म कर देते हैं। ठीक है, काफ़ी क्वेश्चंस हो गए। एक क्वेश्चन जो है वो हम आपको होमवर्क दे रहे हैं। होमवर्क वो जो ट्रेन वाला कंसेप्ट पढ़ाया था उसके ऊपर, क्यों ये वाला क्वेश्चन आपके इस बार के पेपर में 2021 में पूछा गया है। तो पूछा गया मेरे भाई यहाँ पर, तो आपको इसको क्या करना है, पूरा कंप्लीट तरीके से पढ़ना है। इसके अलावा जो PDF है वो आपको कहाँ मिल जाएगी, तो वो आपके अपने टेलीग्राम RANKERS GURUKUL और maths by aditya ranjan दोनों पर मिल जाएगी। इसके अलावा जैसे बच्चे डाउट का भी पूछते हैं कि सर डाउट कहाँ पर भेजें, तो देखो ये तो एक चैनल है, ठीक है, इस चैनल पर जो कंटेंट हम अपलोड करेंगे ना वो आपको मिलेगा। जैसे मैंने आज तक maths का जितना पढ़ा रखा होगा उसको आपको maths by aditya ranjan पे मिलेगा। RANKERS GURUKUL पे जितनी फैकल्टीज ने पढ़ा रखा होगा वो RANKERS GURUKUL पे मिलेगा। लेकिन इसके अलावा अगर आप लोगों को डिस्कस करना है, आपको एक दूसरे के डाउट को सॉल्व करना है, ठीक है, तो आप हमारा डाउट ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो, maths doubt group by Aditya sir. ठीक है, हाँ, अभी कुछ दिन पहले, दो दिन पहले, तीन दिन पहले हमारे चैनल पर वापस से कॉपीराइट स्ट्राइक भी आ गई थी और स्ट्राइक जो है कुछ लोगों ने लगाया था हमें यहाँ पर डाउन करने के चक्कर में, बट हमें उतना बुरा महसूस नहीं होता है, क्योंकि अक्सर क्या होता है ना, थोड़ा सा लोगों को भी ये बात सोचना चाहिए कि यार हमें डाउन करते करते जो है वो बच्चों का कितना नुकसान कर रहे हैं। पंद्रह या अट्ठारह दिन हुए थे उस चैनल को बना, आ, मतलब चैनल बना था पच्चीस अप्रैल को, स्ट्राइक लगा है मुझे लगता है पंद्रह मई के करीब में, तो बीस दिनों के अंदर महज चार साढ़े चार हजार के करीब में लोग उसमें जुड़ चुके थे।
ठीक है। तो उनको थोड़ा एक बात का सोचना चाहिए था कि अगर हम कॉपीराइट लगा रहे हैं तो इन बच्चों का भविष्य का क्या होगा, ये यहाँ पर कहाँ पढ़ाई करेंगे, कैसे यहाँ पर जो है एक दूसरे के डाउट को एक्सचेंज करेंगे, ठीक है, एक दूसरे को सॉल्व कैसे, एक दूसरे को जो है हेल्प कैसे करेंगे। बट ये बहुत कम लोग सोचते हैं, मतलब बस अपनी चीज़ों से मतलब होता है और कुछ नहीं, ठीक है। तो खैर मैं इतना कुछ बोलना नहीं चाहूँगा किसी के बारे में यहाँ पे, बस मैं इतना बोलना चाहूँगा कि आपके लिए वापस से आपका डाउट ग्रुप बना दिया है, काफ़ी तेज़ी से उसमें बच्चे जुड़ रहे हैं, आप उसमें आराम से अपना ज्वाइन करिए, एक दूसरे के डाउट को सॉल्व भी करिए और अपने डाउट को पोस्ट भी करिए उसके अंदर, ठीक है। Maths doubt group by Aditya sir के नाम से अब बना हुआ है, ठीक है। बाकी ये हमारे दोनों टेलीग्राम है, आप इस पर क्या कर सकते हैं तो यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में एक और बात बता दें आपको, तो कंप्लीट मैथ का जो हमारा बैच है वो आप ले सकते हैं। कंप्लीट मैथ में मैंने कंप्लीट अरिथमेटिक और कंप्लीट एडवांस आपको पढ़ा रखा है। अगर आपको पढ़ने की इच्छा होगी तभी आप इस बैच को लेंगे, क्योंकि इस बैच में ब्यूटीफुल तरीके से एक एक कंसेप्ट मैंने जो है इसके अंदर पढ़ाया है। पचास घंटे की मैंने ज्योमेट्री की क्लास ली है और इतनी क्लास है कि आप ना सिर्फ पढ़ सकेंगे बल्कि आप किसी को पढ़ा सकेंगे, ठीक है। एकदम बेसिक से जीरो से लेकर हीरो लेवल तक एक एक कंसेप्ट मैंने बताए हैं। जितनी शीट्स मैंने यहाँ पर दी हैं आपको, अगर आप उतना प्रिंट करा के सॉल्व कर लेते हैं तो आपको मार्केट में कोई दूसरी किताब खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसीलिए नहीं पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर जो ये शीट्स है ना, ये अपने आप में बहुत ज़्यादा जो है वो सफिशिएंट है, काफ़ी बढ़िया तरीके से ये शीट्स बनी हुई है। इसमें जब भी आप लेंगे तो आपको इसकी वैलिडिटी लाइफ टाइम मिलेगी। एप्लीकेशन पे क्या शो कर रहा है उस बात पे मत जाइएगा, वो बढ़ा देंगे हम, उसकी परेशानी मत लीजिए। हमने जो कहा बस उसकी वैल्यू है, ठीक है। लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको ये बैच मिलेगा। हमारा एप्लीकेशन है rg vikramjeet एप्लीकेशन और ये हमारे दो इंक्वायरी नंबर है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं तो मेरे भाई समझिएगा बड़े ध्यान से, आज से हमारा नया बैच आया है चैंपियंस 4.0, जिसका आपको डेमो वीडियो भी आज के यूट्यूब पर मिल गया होगा। जो मैंने कल डेमो वीडियो कराया था उसका डेमो वीडियो आज आपको यूट्यूब पर मिल भी गया होगा। एप्लीकेशन पे मैं ये क्या कराऊंगा, ये बैच कैसे होगा, कितने घंटे का होगा, कितने महीने का होगा, कितनी टाइम क्लासेस चलेंगी, कब सिलेबस पूरा होगा, क्या क्या चीज़ें होंगी, एक एक पॉइंट मैंने इसके वीडियो में बता रखा है, ठीक है। तो जो बच्चे बिल्कुल फ्रेशर हैं, जो बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करना चाहते हैं, बहुत पीक तक पहुंचना चाहते हैं, वो आराम से इस बैच को ज्वाइन करिए बड़े तसल्ली से। अगर आप अपने maths को सही करना चाहते हैं तो चैंपियंस बनिए बिल्कुल। और कहाँ से, तो rg vikramjeet एप्लीकेशन से, ठीक है। आप डाउनलोड करेंगे यहाँ पर एप्लीकेशन को 17 मई, यानी यहाँ पर जो है आज से आ, कल से ये बैच स्टार्ट हुआ था, आज पहली क्लास थी। सभी के लिए फ्री भी है एप्लीकेशन, डाउनलोड करके लॉगिन करके आप पहली क्लास देख भी सकते हैं। बहुत बेसिक से मैं यहाँ कराऊंगा, ठीक है, और आगे तक मैं आपको लेके जाऊंगा। इसकी वैलिडिटी आपको दो साल की है और कोई भी परेशानी हो तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट करेंगे, फ़ोन करेंगे।
इसी तरीके से जैसे मेरा मैथ स्पेशल है तो आज ही हमारे तीनों और स्पेशल्स भी आए हैं, math special, reasoning special, English special. ये हमारे तीनों फैकल्टीज़ की क्लास हैं, ज़बरदस्त तरीके से सारी की सारी होंगी। जिस तरीके से मैं आपको कंप्लीट मैथ में ज़ीरो से हीरो बनाऊंगा, उसी तरीके से आपको इंग्लिश में प्रशांत सर, उसी तरीके से रीजनिंग में आपके रीजनिंग गुरु जो हैं वो कंप्लीट नॉलेज देंगे। जो शीट्स भी हैं सभी की वो अपडेटेड हैं, हाईली अपडेटेड हैं, ठीक है। जो कंसेप्ट भी हैं उनसे आप काफ़ी ज़्यादा रूबरू हैं, क्लासेस में आप देखते भी हैं कि कितने बेहतर कंसेप्ट होते हैं। तो आप इन क्लासेस को अगर आप कॉम्बो लेना चाहते हैं तो आपको एक और फ़ायदा हो जाएगा, जहां पर आप 900, 900, 900, 2700 रुपये देंगे, वहीं पर आप 2100 रुपये में तीनों का भी बैच ले सकते हैं, 600 रुपये का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आ जाइए। तो ये कहाँ से मिलेगा? सेम rg vikramjeet एप्लीकेशन से, इसकी भी वैलिडिटी दो साल है और यहाँ पर ये हमारा इंक्वायरी नंबर है, आप इन पे बात कर सकते हैं। तो सेशन कैसा लगा आप ज़रूर बताएं, चैनल को सब्सक्राइब हमारे ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में अगले टॉपिक के बारे में बताएं कि अगला टॉपिक हम आपको कौन सा पढ़ाएं, ठीक है। कौन सा टॉपिक आप अपना अगला क्लियर करना चाहेंगे, क्या और क्लासेस में आप कुछ चेंज चाहते हैं, क्या और आपका फीडबैक है, ज़रूर बताएं। फीडबैक हमें कभी भी आपका बुरा नहीं लगेगा, इस बात का कभी ये ना सोचे कि हाँ हमने कह दिया तो सर को बुरा लगेगा। जो चीज़ें इंप्रूव करने की होगी मैं हमेशा उसको कोशिश करता हूँ इंप्रूव करने की और बेहतर आपके लिए कुछ करके लेके आऊँगा। सजेशंस भी चाहिए और फीडबैक भी चाहिए, दोनों चाहिए, ठीक है, ताकि इससे ज़्यादा हम और क्या कर सकें और बेनिफिट आप लोगों के लिए लाकर दे सकें, ठीक है। शुभ रात्रि, खुश रहिए, मस्त रहिए, love you all, take care, good night.